हेलो सुपर लर्नर्स, हम पढ़ने जा रहे हैं chapter number 11 class ninth Maharashtra state board के साइंस से। ये चैप्टर है जिसका नाम है reflection Of Light. कई सारे बच्चे को ये चैप्टर बहुत हार्ड लगता है, पता है क्यों? क्योंकि उनको कोई अच्छे से पढ़ाता नहीं है। अब आपको ये चैप्टर बिल्कुल हार्ड नहीं लगेगा क्योंकि हम हर एक टॉपिक को सीखने वाले हैं केवल और केवल एक वीडियो के अंदर। एंड you know बहुत अच्छी बात कि इसके अंदर आपको मैं नोट्स भी देने वाला हूँ पूरा का पूरा, और साथ ही साथ बीच बीच में कई सारे क्वेश्चंस भी पूछूँगा जिससे आपको समझ आ जाएगा कि आपको एकदम अच्छे से ये आ चुका है। क्वेश्चंस को आप आंसर कहाँ करोगे? नीचे कमेंट्स में, और प्रैक्टिस के लिए भी कुछ चीजें मैं आपको देने वाला हूँ। चलिए, तो एक छोटी सी बात मैं आप लोगों को बिफोर स्टार्टिंग बता देना चाहता हूँ कि हमारे यूट्यूब चैनल पे वन शॉट के फॉर्मेट में इतने सारे चैप्टर्स अपलोडेड हैं और बाकी सारे चैप्टर नाइन्थ स्टैंडर्ड के मैं अपलोड करने वाला हूँ। ओके, साथ ही साथ अगर तुम प्लेलिस्ट वाले सेक्शन पे जाओगे मेरे चैनल के तो तुम्हें देखने को मिलेगा कि तुम्हारे साइंस के जितने भी चैप्टर है वो सारे चैप्टर्स मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है। So learners, my name is Shubham Jha, an educator by choice, a certified memory coach, a creative learner, and हाँ, तुम सबका प्यारा भाई। वीडियो में पढ़ाते पढ़ाते एक लंबा वीडियो रहने वाला है, तो मैं बहुत सारी चीजें आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। मैं आपसे बस इतनी उम्मीद करता हूं कि आप लोग पूरे फोकस के साथ चीजों को देखोगे और सारे सवालों के जवाब नीचे कमेंट्स में दोगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं फिर इस चैप्टर को। वन शॉट वीडियो हमारा। अब देखो, ये जो चैप्टर है हमारा, इस चैप्टर के अंदर हम कई सारे कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। जैसे अगर बुक की माने तो बुक में तीन चीजें लिखी है, mirrors and type of mirror, जिसमें plane mirror and spherical mirror आ जाता है। स्पेरिकल mirror से इमेजेस कैसे बनते हैं, कॉनकेव के कैसे बनते हैं, कॉन्वेक्स के कैसे बनते हैं, मैग्निफिकेशन कैसे होता है, and that's it. But the reality is not this. हमें mirror फॉर्मूला पढ़ना है, हमें आ, दो mirror को एक पर्टिकुलर एंगल पे रखेंगे तो कितने इमेजेस बनेंगे वो पढ़ना है, और बहुत सारी छोटी छोटी चीजें कॉन्सेप्ट पढ़नी है हमें, ठीक है ना। बहुत सारी properties of plane mirror, images form by a plane mirror, बहुत कुछ पढ़ना है। तो इसीलिए चीजें ना थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड लगने लगती है क्योंकि बुक में स्टार्टिंग में लिखा बहुत कम है, बट समझना बहुत सारी चीजें पड़ती हैं। तो एक एक करके चीजें समझेंगे। लर्नर्स, हमारा एक टेलीग्राम चैनल है क्लास नाइन शुभम, जिसपे बहुत सारी चीजें अपलोडेड है, नोट्स वोट्स प्रैक्टिस क्वेश्चंस वगैरह आती रहती है, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। या फिर ये जो नोट्स है ना, हमने हमारे एप्लीकेशन को अपडेट किया है, बहुत सारी चीजें एप्लीकेशन में ऐड की है। जब आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लोगे, Easylearning का डिस्क्रिप्शन में रहेगा, तो वहां से आपको फ्री मटेरियल्स के अंदर जाना है। और फ्री मटेरियल्स के अंदर जाने के बाद आपको सिंपली करना है क्लास नाइन के फोल्डर को चेक करना है। Got it? उसमें आपको सारे के सारे नोट्स मिल जाएंगे, सिंपल। साथ ही साथ यहाँ पे फ्री टेस्ट में क्लास नाइन के टेस्ट भी डाले हुए हैं इस चैप्टर से रिलेटेड, तो उसको भी प्रैक्टिस कर सकते हो पढ़ने के बाद। चलिए बात की चीजें बाद में बात कर लेंगे। व्हाट्सएप चैनल भी है, इसको भी ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे भी चीजें मिल जाती है। ओके, पहले प्रश्न से स्टार्ट करते हैं, कैन यू रिकॉल। जब भी आप कैन यू रिकॉल देखो ना, तो आपको एक चीज समझना चाहिए कि ये जो चीज है ना, ये हमने कभी ना कभी तो पढ़ा होगा। तो पूछा जा रहा है कि what is meant by reflection of light, okay, और फिर बोल रहा है what are the different types of reflection. देखो, रिफ्लेक्शन का मतलब कुछ ऐसा बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता है, ठीक है ना। और टाइप्स ऑफ रिफ्लेक्शन केवल दो है, लेकिन उससे पहले एक और प्रश्न है, एंड that प्रश्न is what is light actually, कि लाइट क्या होता है। तो देखो, सबसे पहले लाइट ना एक प्रकार का वेव है, ओके, समझना बात को कि light is a electromagnetic wave which gives you sensation of vision.
मतलब लाइट एक ऐसी चीज है जो एक वेव है सिंपली, ओके, और वो आपको देखने का एहसास कराती है। क्या कराती है? चीजों को देखने का एहसास कराती है। अभी हम एक्सपेरिमेंट वगैरह करेंगे तो तुम्हें बहुत अच्छे से समझ में आएगा। कैसा वेव है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। कैसा वेव है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। क्लियर है? अपने नोट्स में चाहिए तो ये लिख सकते हो। फिर what is meant by reflection of light. अब मैं ये कैन यू रिकॉल का आंसर क्यों नहीं लिख रहा हूं? क्योंकि ये कैन यू रिकॉल है, क्या तुम्हें याद आ रहा है, तुमने पढ़ा है इसको पहले। Okay, what is meant by reflection of light? Reflection of light का मतलब होता है लाइट किसी चीज से टकरा करके वापस आ रहा है। क्या होता है reflection Of Light का मतलब? कि लाइट किसी चीज से टकरा करके वापस आ रहा है। अब देखो यहां पे समझना बात को कि टाइप्स ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होते हैं। मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट देता हूं कि भैया what are the types of reflection. अब जब लाइट किसी चीज से टकरा रहा है, ऐसे मान लो लाइट ऐसे टकराया, हो सकता है कि वो एक प्लेन सरफेस हो, ओके, और लाइट टकरा करके ऐसे आ जाए, तो इसको बोलते हैं रेगुलर रिफ्लेक्शन। इसको क्या बोलते हैं बच्चों? Regular reflection. लेकिन हो सकता है कि जिस चीज से हमारा लाइट टकरा रहा है वो एक इरेगुलर सरफेस हो, समझ रहे हो ना, इरेगुलर सरफेस हो, फिर भी लाइट टकरा करके तो आ ही जाएगा क्योंकि reflection Of Light है। तो इसको हम बोलते हैं irregular reflection, irregular reflection. Clear हो गया दो टाइप ऑफ रिफ्लेक्शन। चलिए अब एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ लाइट को समझने के लिए। तो मैं आपको लेकर के आया हूं एक अंधेरे रूम में। चलो आप सब लोग बहुत सारे लोग हो तो मैं नोबिता को लेकर आ जाता हूं, ठीक है ना। अब नोबिता को हमने एक अंधेरे रूम में ला दिया है और हमारा प्रश्न ऐसा है कि क्या नोबिता को चीजें दिखेंगी? नोबिता की आंखें खुली हुई हैं बाय द वे, आप देख सकते हो, बट क्या नोबिता को अंदर की चीजें दिख रही हैं? क्या आपको दिख रही है अगर आप इस रूम में हो तो, कि इस रूम में क्या क्या है? पूरा घना घनघोर अंधेरा है इस रूम में। तुम बोलोगे नहीं सर हमें तो कुछ नहीं दिख रहा, हमें तो कुछ नहीं समझ आ रहा है। बिल्कुल सही बात है। तो नोबिता क्या कह रहा है? I can not see anything, मुझे कुछ नहीं दिख रहा in the dark room, even though my eyes are open, मेरी आंखें खुली हो या हो बंद, अंधेरे में कुछ नहीं दिखता। फिर डोरेमोन आता है, मैं हूं एक उड़ता रोबो, लाइट चालू कर देता है। अब जब लाइट्स वगैरह चालू हो चुकी हैं, खिड़की वगैरह के पर्दे वगैरह हटा दिए गए हैं, तो बहुत सारा लाइट अंदर आ चुका है। अब जैसे ही लाइट अंदर आता है, जो हमारा नोबिता खुश हो जाता है, वाह I can see everything. But as soon as the light is switched on, चीजें दिखने लगती है। तो देखो जैसे एक लाइट उधर से आया, येलो कलर का दिख रहा है तुम्हें, ये लाइट मान लो उधर से आया, ये इस फोटो फ्रेम पे टकराया और हमारा नोबिता मान लो कि इस फोटो फ्रेम को दिख रहा है, तो लाइट वहां से टकरा करके यहाँ पे नोबिता के अंदर चला गया। ये होता है Reflection Of Light, समझ आया? और इसी रिफ्लेक्शन के कारण वो फोटो फ्रेम नोबिता को दिख रहा है। तो हमें कोई भी चीज विजिबल ही तब होती है जब लाइट उससे रिफ्लेक्ट होकर के आता है। आंखें खुली हो या हो बंद, लाइट चाहिए देखने के लिए, वैसे बंद आंखों से नहीं दिखता। <laughs> ओके, आगे बढ़ते हैं। तो light from the source hits the objects and get reflected and things are visible. Light किसी चीज से टकराती है, हमारे आंखों में आती है और वो चीज हमें दिखती है जिससे लाइट टकरा के आ रही है। Got it? चलिए, तो आपको यहां तक अगर बहुत अच्छे से समझ आ गया तो अब हम समझते हैं कि light is a form of energy. Light क्या है? एक प्रकार का एनर्जी है that produces sensation of vision, जो देखने का एहसास कराता है। अब एनर्जी से भी बढ़िया शब्द क्या है जो मैंने आपको बोला था कि लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, मान लो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। ओके, बहुत ज्यादा बेटर रहेगा। चलो एनीवे हम ये वाला डेफिनेशन भी याद करके रख सकते हैं। अब देखो लाइट के हमें प्रॉपर्टीज पढ़नी है। हमारे लाइट की ना दो प्रॉपर्टीज होती है, मैं आपको एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट भी दिखाऊंगा अभी। ओके, तो लाइट की दो प्रॉपर्टीज होती है। पहला होता है रेक्टिलिनियर प्रोपोगेशन। अब रेक्टिलिनियर का मतलब है सीधे लाइन में, और प्रोपोगेशन का मतलब होता है आगे बढ़ना। तो हमारा लाइट जो है वो सीधे लाइन में आगे बढ़ता है, और दूसरा वाला जो है वो reflection Of Light की लाइट टकरा करके वापस आता है, जो अभी हमने देखा। पहले वाले को देखने के लिए, रेक्टिलिनियर प्रोपोगेशन ऑफ लाइट को समझने के लिए हमें एक एक्सपेरिमेंट करना है। Okay, light is travelling in a straight line, simple. तो हम एक एक्सपेरिमेंट देखेंगे इस चीज को वेरीफाई करने के लिए, और मैं एक्सपेरिमेंट आपको दिखाऊंगा यूट्यूब पे एक शॉर्ट्स के माध्यम से, ठीक है ना। तो अभी आपको मेरे सामने एक शॉर्ट्स दिख रहा है, बेसिकली मैंने प्ले करके रखा है। अगर तुम इसमें बहुत ध्यान से देखोगे तो तीन कार्डबोर्ड पेपर को रखा गया है, तीनों कार्डबोर्ड पेपर सेम साइज का है, ओके, और उनके सेम साइज का होल किया गया और एक टॉर्च से लाइट जलाया जा रहा है। जब एक टॉर्च से लाइट जलाया जा रहा है तो तुमको बहुत इजीली दिख रहा होगा, मैं इसको म्यूट कर देता हूं, ओके, कि जो लाइट जब जलाया जा रहा है लर्नर्स, तो ये देखना अभी यहाँ पे देखना, ओके, जब लाइट जलाया जा रहा है तो लाइट क्या कर रहा है, एक स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल कर रहा है।
लाइन में है। इंटेंस लाइट स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करते हुए स्क्रीन पर।
देखो, can you see this, light एक स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करके वहां पे अपना इमेज बना रहा है, मतलब एक गोल सा हमें दिख रहा है, जैसे light travels in straight line. अब इसी चीज को वेरीफाई करने के लिए हमने एक्सपेरिमेंट में थोड़ा चेंज किया कि एक कार्डबोर्ड को हम क्या करेंगे, खींच करके थोड़े सर्कल को लाइन से हटा देंगे। अब जैसे ही हम ये करते हैं तो टॉर्च से लाइट जा रहा है, लेकिन वहीं पे टकरा करके रुक जा रहा है, आगे नहीं जा पा रहा है। Can you see this? फिर जब हम सही करेंगे तो फिर से जाएगा, फिर से हटा देंगे तो फिर से नहीं जाएगा। तो इस चीज से हमें क्या समझ में आता है, हमें इस एक्सपेरिमेंट से समझ में आता है रेक्टिलिनियर प्रोपोगेशन ऑफ लाइट, कि लाइट हमेशा एक स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है। क्लियर है, सिंपल है। चलो तो आगे बढ़ते हैं और हम हमारे टॉपिक में थोड़ा सा नेक्स्ट, यही एक्सपेरिमेंट था यहाँ पे जो मैंने आपको दिखाया बेसिकली, ठीक है। अब देखो दूसरा लाइट का प्रॉपर्टी हमने क्या बोला था, reflection Of Light, कि लाइट किसी चीज से टकरा करके वापस आता है। तो देखो जैसे यहाँ पे मान लो एक mirror है तुम्हारे पास और तुमने एक टॉर्च से लाइट जलाया है, तो ये जो इंसिडेंट रेज है, इंसिडेंट रेज मतलब वो रेज जो सोर्स से आ रहे हैं, यहाँ पे सोर्स क्या है हमारा, टॉर्च है, ओके। सोर्स से जो रेज आते हैं लाइट के, लाइट के रेज, रेज क्यों बोल रहे हैं सर हम इसको, इंसिडेंट मतलब जो आ रहा है, रेज क्यों, क्योंकि इसके पास एक डायरेक्शन है, गॉट it, इसके पास एक डायरेक्शन, इसलिए हम इसको रेज बोल रहे हैं। तो ये जो लाइट रेज आ रहे हैं ये आईने पे गिर रहे हैं और आईने पे गिरने का बाद टकरा करके वापस जा रहे हैं, इसके पास भी एक डायरेक्शन है, इसलिए इसको हम बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रेज। और यही reflection Of Light के कारण, जैसा कि मैंने आपको बोला, आपको दुनिया की हर एक चीज दिखती है, चाहे वो एक सनसेट हो, एक सनराइज हो, या फिर एक सुंदर सा रेनबो हो, या फिर कोई और, हर एक चीज सुंदर, आपके माता पिता, आपके भाई बहन, आपका घर, आपका सामान, हर एक चीज। इनफैक्ट ये वीडियो भी आपको इसी कारण से दिख रहा है। लर्नर्स, अब एक छोटी सी बात मैं करना चाहता हूं कि हम लोग कई सारी चीजें, जैसा कि मैंने आपको हम दिखाया मेरे यूट्यूब चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाते हैं, बट डेफिनेटली वो सारे सब्जेक्ट नहीं है। अगर आप सच में एक अच्छा रिजल्ट लाना चाहते हो और सीरियसली पढ़ना चाहते हो समझने के पर्पज से, तो आपको किसी अच्छे टीचर से पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। और हमारे पास अभी सबसे बढ़िया एक बैच है, जिस बैच का नाम है कॉम्बो बैच। मैं आपको बताता हूँ क्या है कॉम्बो। अगर आप हमारे पास क्लास नाइन्थ और टेंथ दोनों का एडमिशन लेना चाहते हो, बाय the way अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो ये दो हज़ार चौबीस का साल है, उसके हिसाब से ये फी है। हो सकता है कि बाद में फी बदल जाएगा, तो आप ऑब्वियसली ये जो नंबर आपको दिख रहा है यहाँ पे स्क्रीन पे, मैं आपको एक नंबर दिखा देता हूँ, 8527529111, इस पे कॉल करके इंक्वायरी कर सकते हो अपडेटेड प्राइस के लिए, ठीक है। चलो, तो ये कॉम्बो बैच जो लोग ज्वाइन करते हैं उनमें से कुछ बच्चों को हम लोग ना फ्री फाउंडेशन बैच देते हैं। बताता हूँ इसके बारे में डिटेल में। अब ये थोड़ा सा रिजल्ट देख लो, ये हमारा लास्ट ईयर का रिजल्ट है, मतलब 2024 के जो बैच थी टेंथ उसका रिजल्ट है, नाइन्थ का भी सुपर रिजल्ट है, आपने किसी वीडियो में देखा ही होगा चैनल पे। तो यहाँ पे 76 बच्चों ने 90% से ज्यादा स्कोर किया था, 85% बच्चों को, एक सौ तेरह बच्चे थे जिन्होंने 85% से ज्यादा स्कोर किया था, 13 बच्चे हमारे क्लास से ऐसे थे, Easylearning ऑनलाइन क्लास है हमारा, ऑनलाइन हम पढ़ाते हैं, जिन्होंने फर्स्ट रैंक स्कोर किया था अपने स्कूल में। I know आप लोग में से भी बहुत सारे बच्चे फर्स्ट रैंक डेफिनेटली स्कोर करना चाहते होंगे। ये जो बैच की मैं बात कर रहा हूँ अभी, ऑब्वियसली तुम बाद में वीडियो देखोगे तो भी कोई ना कोई बैच रहेगा, बस ईयर बदल जाएगा। तो 2024 में जो बच्चे नाइन्थ में और 26 में जो लोग बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ, ओके। और इंग्लिश मीडियम और सेमी इंग्लिश मीडियम दोनों की बात कर रहा हूँ। हम ऑल सब्जेक्ट और टेस्ट सीरीज देते हैं, ओके। चलो मैं अच्छे से समझाता हूँ ये क्या है। तो ये पूरी वो टीम है जो मिलकर के आपको पढ़ाती है, चीजें आपके लिए एकदम सुपर ईजी बनाती है। मैं साइंस पढ़ाता हूँ बेसिकली पूरा, इलेवन ट्वेल्थ को फिजिक्स पढ़ाता हूँ, योगेश सर मैथ्स पढ़ाते हैं, चंद्रशेखर सर इंग्लिश पढ़ाते हैं, Shailesh sir Sanskrit entire and composite पढ़ाते हैं, नीलिमा मैम सोशल स्टडी पढ़ाती है इंग्लिश मीडियम को, फरीन मैम सोशल स्टडी पढ़ाती है मराठी में सेमी इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को, और साथ ही साथ ये मराठी लैंग्वेज भी पढ़ाती है, और कोमल दीक्षित मैम हिंदी पढ़ाती है। तो ऑल सब्जेक्ट्स हम पढ़ाते हैं लर्नर्स, और सारे टीचर ऐसे ही पढ़ाते हैं एनिमेशन से धीरे धीरे अच्छे से एक्सप्लेन करके चीजों को। बैच के बेनिफिट्स ऐसे है कि लाइव क्लासेस आपको मिलती है ईच एंड एवरी टॉपिक पे, यूट्यूब पे चीजें रिकॉर्डेड है, हमारे यहाँ पे सभी चीजें लाइव पढ़ाई जाती हैं। टाइमिंग अगर बच्चे पूछते हैं तो हम टाइमिंग जरा मैं बता देना चाहता हूँ आपको कि हमारे क्लास का टाइमिंग होता है शाम को 7:45 पीएम, मैं शाम की बात कर रहा हूँ, टू 10 पीएम, 10 बजे तक रहता है, बीच में 15 मिनट का ब्रेक भी देते हैं, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात, पूरा सिलेबस हम पढ़ाते हैं, टर्म वन टर्म टू पूरा पढ़ाते हैं। एक्सेस आपको mobile, PC, tablet, both Android, iOS सब पे मिल जाएगा। रिकॉर्डिंग हर एक क्लास की मिल जाती है, जैसे ये लाइव क्लास खत्म हो जाती है उसकी रिकॉर्डिंग रहती है, बिल्कुल रहती है। Chapter wise live doubt clearing session होता है, लाइव रिवीजन होता है एग्जाम से पहले, पर्सनल मेंटोरशिप मिलता है मेरे द्वारा, और टेस्ट सीरीज ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों है, जैसा कि मैंने आपको बताया था। लर्नर्स, अगर आप खाली नाइन्थ हमारे पास ज्वाइन करना चाहते हो तो, और अगर अभी आप 2024 में अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो विक्ट्री 3.0 बैच है, लेकिन बाद में अगर आप आओगे तो विक्ट्री 4.0 होगा या 5.0 होगा, क्योंकि हम लिमिटेड बच्चों का एडमिशन लेते हैं, ठीक है। तो आपको विक्ट्री बैच ज्वाइन करना है कुल मिला के, आप कॉल करके हमसे बात कर सकते हो, ओके। नंबर हम बता दूंगा मैं आगे। लेकिन अगर आपको खाली टेंथ ज्वाइन करना होगा मान लो, तो आपके लिए आरंभ बैच रहेगा। ये 5.0 है कि 4.0 है, ये टोटली इस बात पे डिपेंड करता है कि आप कब एडमिशन लेने आए हो, तो आप कॉल करके इंक्वायरी जरूर कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको क्लास टेंथ की खाली टेस्ट सीरीज चाहिए तो ये है, और आपको अगर फाउंडेशन चाहिए, अगर आप जेईई नीट आगे देना चाहते हो तो ये बैच है। कॉम्बो में हम ये सब कुछ साथ में दे रहे हैं, Got it. जैसे विक्ट्री 3.0 की जो अभी करंट प्राइस है that is 5000 rupees. ये मैं खाली सेकेंड टर्म की बात कर रहा हूँ, ठीक है। वैसे पूरे साल की प्राइस होती है अराउंड 10,000 रुपीज टू 7,500 रुपीज के आसपास होती है, ठीक है ना। तो वीडियो देखने के बाद बहुत लोग कॉल करते हैं कि सर 5000 था, नहीं, मैं ये टर्म 2 की बात कर रहा हूँ केवल, ठीक है, 5000 रुपए। अगर अभी टेंथ की बात करें तो 7,500 रुपए थी पूरे साल की फी। और फाउंडेशन की, फाउंडेशन बैच एफ बी मतलब फाउंडेशन बैच, इसका 10,000 प्राइस था, बट ये टोटल होता है 22,500। बट आपको इतना नहीं पे करना है, आपको बहुत कम पे करना है अगर आप अभी एडमिशन ले लेते हो, ठीक है। जैसे आज मान लो आज के दिन अगर आप लेते हो तो आपका नाइन्थ और फाउंडेशन हम स्टार्ट कर देंगे, फिर आपका, आपका जो ये फाउंडेशन है बेसिकली ये नाइन्थ आपका खत्म हो जाएगा और क्लास टेंथ स्टार्ट हो जाएगा आपका अप्रैल 2025 में। मैं 24, 25, 26 वाले बच्चों की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और फिर आपका मान लो 30 अप्रैल तक आपका टेंथ भी खत्म हो जाएगा, फाउंडेशन आपका जुलाई में खत्म होता है। अब ये ईयर जो है वो आप कब एडमिशन ले रहे हो उसके अकॉर्डिंग थोड़ा चेंज हो सकता है, ओके, क्योंकि ये वीडियो लंबा चलेगा, I know that. Anyway आपको ये सारी चीजें क्लैरिटी के लिए आप सीधे हमारे नंबर पे कॉल कर सकते हो। मैं कर ये नंबर है हमारा, इस पे आप कॉल कर सकते हो। ये क्यूआर कोड हम यूजुअली भेजते हैं पेमेंट करने के लिए, तो इस पे कर सकते हो, या फिर आप डिस्क्रिप्शन से हमारा ऐप डाउनलोड करोगे उसमें आपको लेटेस्ट बैच जरूर दिख जाएगा, ओके। चलिए, तो बहुत सारे फीचर्स है, आप क्लास में डायरेक्टली रेज अ हैंड करके डाउट पूछ सकते हो। रेज अ हैंड का एक फीचर है, हम क्लास में बहुत सारे पोल क्विजेस लेते रहते हैं, जैसा अभी मैं लूंगा, चैट का ऑप्शन भी है लाइव क्लास में, और ये पूरा लाइव होता है, ओके। कुछ क्वेश्चन है जो बच्चे पूछते हैं कि बैच किसको ज्वाइन करना चाहिए, क्लास 9 टेंथ के बच्चों को ज्वाइन करना चाहिए जो 90% से ज्यादा लाना चाहते हैं, ठीक है। लाइव होती है सारी क्लासेस हर एक सब्जेक्ट की, और उसकी रिकॉर्डिंग भी मिल जाती है, और ये हमारे ऐप पे होती है, यूट्यूब पे नहीं होती है, और हमारे ही वेबसाइट पे होती है, easylearning.live। जो फी मैंने बोला वो ईयरली फी है, मंथली फी नहीं है वो, ठीक है, पूरे कॉम्बो का। एंड जो पूरे कॉम्बो का फी है जो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, that is 10,000 rupees अगर आप पूरा कॉम्बो लेना चाहते हो तो। मतलब अभी अगर आप हमारा वीडियो देख रहे हो टर्म 2 के टाइम में, क्योंकि ये टर्म 2 का चैप्टर है, तो अभी जो हमारा करंट ईयर का फी है that is 10,000 rupees. तो नाइन्थ प्लस टेंथ आपको मिल जाएगा, और फाउंडेशन टेस्ट सीरीज वगैरह आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। I hope that is clear. कोई भी प्रश्न आपको अगर इससे रिलेटेड है तो आप प्लीज हमारे इस नंबर पे कॉल करना, या फिर आप डायरेक्टली एप्लीकेशन डाउनलोड करके चेक कर सकते हो, आपको चीजें दिख जाएंगी वो, ठीक है ना। एप्लीकेशन पे जो लेटेस्ट चीजें रहेंगी, जो लेटेस्ट प्राइसिंग वगैरह रहेगा वो आपको दिख जाएगा। बाकी कोई भी प्रश्न के लिए आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो, 8527529111। ओके, चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं लर्नर्स और हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। Thank you for understanding. हमारे बैच में हम बहुत मन से पढ़ाते हैं, बहुत दिल से पढ़ाते हैं सभी बच्चों को, और बहुत सुपर रिजल्ट आता है बच्चों का हर साल। आप इंक्वायरी करिए, आपको पता चलेगा। Thank you. या फिर डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं reflection Of Light के बारे में, जो हमारी सेकेंड प्रॉपर्टी थी जिसके बारे में हमने देखा था। तो इसको अगर शब्दों में मैं लिखने जाऊं तो क्या है कि when light ray strikes the boundary of two media such as air and glass, the part of light is returned back into the same medium. This is called as reflection of light. मैं समझाता हूं। मान लो कि यहाँ पे ये एक बाउंड्री है, ओके, बीच में एक बाउंड्री है, चारों तरफ एयर है, ओके, लाइट रे आया, ओके, इसको हम बोलते हैं इंसिडेंट रे। एवरीवन, इसको हम क्या बोलते हैं? इंसिडेंट रे, हमें पता है, ओके।
एयर से आ रहा है, ग्लास पे टकरा रहा है, ओके, मान लो आईना है ना, ग्लास पे टकरा रहा है और वापस यहाँ से इस पॉइंट से ये नॉर्मल होता है। एक लाइन हम ज्वाइन करते हैं, ऐसा स्ट्रेट लाइन बनाते हैं, ठीक है ना, एक स्ट्रेट लाइन बनाते हैं 90 डिग्री पे, जो सरफेस पे लाइट टकरा रहा है वहां पे, और ये लाइट फिर वहां पे वापस गया। तो ये हमारा क्या होता है, ये हमारा होता है रिफ्लेक्टेड रे। तो देखो जैस जहां से आ रहा है उसी तरफ वापस जा रहा है। Can you see this? Air से अगर आया था ये और ग्लास पे टकराया तो फिर से एयर की तरफ ही गया। ओके, तो यही यहां पे लिखा हुआ है, अगर तुम पढ़ोगे तो, such as air and glass, part of light turn back into the same medium. Air से आया था, एयर में चला गया, इसी को हम reflection Of Light बोलते हैं। सिंपल भाषा में अगर बोले तो लाइट के टकराने को reflection Of Light कहते हैं। चलो क्लियर है, ओके। अब यहां पे ध्यान से देखना, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है। यहां पे एक एंगल बन रहा है नॉर्मल और ये इंसिडेंट रे के बीच में, इस एंगल को बोलते हैं एंगल आई। फिर एक एंगल बन रहा है रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल के बीच में, शब्दों पे ध्यान देना, रिफ्लेक्टेड रे और पिंक वाला जो नॉर्मल है उसके बीच में, उसको बोलते हैं एंगल आर. ओके, ये एंगल आई है angle of incidence, angle R है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब हम laws of reflection पढ़ने वाले हैं। laws of reflection में हमें दो लॉ पढ़ना है, सिंपल सा। पहला लॉ बहुत सिंपल है कि the incident ray reflected ray lie on the opposite side of the normal. तुम बोलोगे मतलब, देखो ये वाला सिचुएशन देखो, इंसिडेंट रे ये रहा तुम्हारा नॉर्मल और ये रहा रिफ्लेक्टेड रे। अगर तुम देखोगे तो ये दोनों अपोजिट साइड में है नॉर्मल के। Can you see this? Incident ray इस तरफ है और रिफ्लेक्टेड रे उस तरफ है, दोनों opposite side of the normal. Simple rule है, याद रहेगा तुम लोगों को। अब दूसरा वाला देखो क्या है, the angle of incidence is equal to angle of reflection. तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है और ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, राइट। ये दोनों बराबर होगा, मतलब अगर ये वाला 30 है तो ये वाला भी 30 ही होगा, चाहे वो दोनों में से कोई भी टाइप ऑफ रिफ्लेक्शन हो, रेगुलर रिफ्लेक्शन हो या इरेगुलर रिफ्लेक्शन। यहां तक चीजें बहुत बेसिक है बच्चों, और ये पहला प्रश्न है तुम्हारे लिए। Light is a form of energy, true और फॉल्स, नीचे कमेंट में बताना है। Light is a form of energy, true या फॉल्स, नीचे कमेंट में बताना है, जल्दी बता देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, which of the following is correct, कौन सा इनमें से सही है? I is equal to R, I is equal to I plus R, R is equal to I plus R, I not equal to R. नीचे कमेंट्स में बताना है कि सेकेंड ओके का बी, ऐसे बता देना, या फिर पूरा आंसर लिख सकते हो, कमेंट्स करना है। Light travels in a dash, circular path, straight line, irregular path, none, नीचे कमेंट्स में बताना। तो यहां तक हमारा सारा बेसिक था, इंट्रोडक्शन था एक तरीके से चैप्टर का, जिसमें हमने रिफ्लेक्शन क्या होता है देखा, लाइट क्या होता है देखा, प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट क्या होती है हमने देखा, ओके, फिर हमने देखा कि laws of reflection क्या है, इंसिडेंट रे क्या होता है, रिफ्लेक्टेड रे क्या होता है, नॉर्मल क्या होता है, एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है। अब इसके आगे जो हमारी चीजें है ना, उसमें हम देखने वाले mirrors and types of mirror. Got it? Mirrors and types of mirror. तो बेसिकली एक प्रश्न, प्रश्न क्या है, what is a mirror, आईना क्या होता है। अब आप सभी लोगों को पता है कि आईना क्या होता है, एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है।
अगर नहीं पता है तो सुन लो, आईना एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है, mirror is a reflecting surface. For example अगर मान लो मेरे पास ऐसे एक आईना है तो उसमें मैं अपने आप को देख सकता हूं, मेरे रिफ्लेक्शंस दिखते हैं, तो mirror is a reflecting surface. और mirror दो प्रकार का होता है, पहला जो हमारा होता है वो होता है plane mirror, और दूसरा जो हमारा हमें पढ़ना है that is spherical mirror. Okay, a plane mirror and a spherical mirror. Plane mirror वो mirror जो हम रेगुलरली यूज करते हैं, देखते हैं, ध्यान से समझते हैं। यहां पे देखो, ये दो plane mirror एक सर्टन एंगल पे रखा हुआ है। ओके, तो तुम्हें दिखेगा कि जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है उतना ही बड़ा इमेज बन रहा है। तो plane mirror में क्या होता है, ऑब्जेक्ट और इमेज सेम साइज के होते हैं। समझ आया? ऐसा नहीं होगा कि ऑब्जेक्ट इतना है तो इतना बड़ा बन रहा है, ऑब्जेक्ट बहुत बड़ा है तो बहुत छोटा दिख रहा है, ऐसा नहीं होता है। ओके, दूसरा क्या है, अच्छा इस बात पे भी वैसे डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट और आईने को कितनी दूरी पे रखे। समझ रहे हो ना, तुम आईने से बहुत दूर चले जाओगे या आईने से बहुत पास आ जाओगे तो उससे फर्क पड़ जाएगा, ये बात याद रखना। ओके, कई लोगों के मन में क्वेश्चन आया होगा, आया था क्या, आया था क्या, आया था, आया था तो लिखना कि हाँ भैया आया। <laughs> ओके, अच्छा दूसरा, ऑब्जेक्ट एंड इमेज में और may not be of same size. अब यहां पे देखो क्या लिखा गया है, object and image are of same size. किसमें बोला मैंने, ये मैंने बोला plane mirror के लिए, लेकिन यहां पे मैं कह रहा हूं स्फेरिकल mirror के लिए हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, मे और मे not be. ये हो भी सकता है स्फेरिकल mirror में और स्फेरिकल mirror में नहीं भी हो सकता है। तो वो किस पे डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट कहां है। ओके, ऑब्जेक्ट कहां पे रखा है। क्लियर है? चलो नेक्स्ट देखो, पहला प्रश्न देखो, चौथा प्रश्न, which of the following are types of mirror. कौन से कौन से mirror के टाइप है? Plane mirror, spherical mirror, cubical mirror या फिर खाली ए एंड बी। नीचे कमेंट्स में बताना। पांचवा question, in a plane mirror size of the object is dash to the size of image, not equal, equal, half, double, क्या होता है? मैं तुम लोग को एक छोटी सी बात बताऊं क्या, before going to the next topic. जब मैं लाइव क्लास लेता हूं Easylearning के एप्लीकेशन पे, या फिर जो बच्चे लैपटॉप से वेबसाइट पर अटेंड कर रहे होते हैं, हमारे पेड बैच की बात कर रहा हूं, तो वहां पे भी ऐसे ही क्वेश्चंस मैं पूछता हूं बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते लाइव। ओके, और जब ये क्वेश्चंस मैं पूछता हूं तो वहां पे हम मेक श्योर करते हैं कि बच्चे क्या हो, जो भी बच्चा फटाक से जवाब देता है, सही जवाब देता है, वो लीडर बोर्ड में ऊपर चला जाता है और उसका कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है। साथ ही साथ हम टेस्ट भी लेते हैं वीकली, ठीक है ना, जिसमें क्या होता है हम बच्चों को पेपर चेक करके देते हैं। तो बहुत सारी फैसिलिटी है, तो आप डेफिनेटली इस नंबर पे कॉल करके एडमिशन जरूर ले लेना, ठीक है। अभी तो कॉम्बो वाला ऑफर चालू है जो बहुत बढ़िया होता है, जो टर्म टू में अक्टूबर नवंबर में ऑफर चालू रहता है, ठीक है। तो आप कॉल करके इंक्वायरी करो और एडमिशन कंफर्म कर लो। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है मेकिंग ऑफ plane mirror. एक बच्चा बोला कि ये भैया plane mirror कैसे बनाते हैं, तो मैंने बोला रुक बताता हूँ plane mirror कैसे बनाते हैं। बहुत सिंपल है, देखो plane mirror को बनाना, हमें एक ट्रांसपेरेंट शीट चाहिए कांच का बेसिकली, ठीक है, या फिर किसी भी चीज का जो रिफ्लेक्ट कर सके, ट्रांसपेरेंट मतलब लाइट पार हो सके उससे, ठीक है। और उसके ऊपर हम क्या करेंगे, उसको हम कोट कर देंगे एल्यूमिनियम या फिर सिल्वर से। तो मान लो मैंने सिल्वर का एक लेयर चढ़ा दिया उस पर, ओके। अच्छा ये मैंने क्यों किया, ओपेक बनाने के लिए। ओपेक मतलब कि लाइट इसके आर पार ना जा पाए।
Got it? अच्छा, उसके बाद मैं क्या करूंगा कि अभी तो ये रिफ्लेक्ट करेगा, लेकिन हो सकता है कि जो मैंने सिल्वर का लेयर चढ़ाया है वो सिल्वर का लेयर निकल जाए समय के साथ, तो वो निकले ना, इसके लिए मैं थर्ड स्टेप करूंगा कि अच्छा, सबसे पहले एक और सवाल कि सिल्वर मेटल क्यों यूज किया, क्योंकि ये बेस्ट रिफ्लेक्टर ऑफ लाइट है। ओके, बाकी एल्यूमिनियम भी यूज कर सकते हो। और अब क्योंकि वो सिल्वर जो मैंने मेटल का लेयर चढ़ाया था वो निकले ना, इसके लिए मैं उसको पेंट कर दूंगा लीड ऑक्साइड से। ओके, लीड ऑक्साइड का फॉर्मूला है PbO। Okay, मैं क्या करूंगा, उसको लीड ऑक्साइड से पूरा उसको कोट कर दूंगा कि ये जो मैंने लेयर चढ़ाया है ये लेयर बिल्कुल ना निकले। ओके, ऐसा करने के बाद मेरे पास एक mirror रेडी हो जाएगा, रिफ्लेक्टिंग सरफेस रेडी हो जाएगा, और यही रिफ्लेक्टिंग सरफेस क्या है, मेरा mirror है। अच्छा, ये तो मेरा ओवरऑल एक mirror हो गया जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, लाइट आया लाइट गया। बट इस mirror को डायग्रामेटिकली कैसे दिखाते हैं? फॉर एग्जाम्पल, तुमने जब करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ा होगा तो घर के अंदर का बल्ब कुछ ऐसा दिखता है ना, घर के अंदर का बल्ब कुछ ऐसा दिखता है, लेकिन तुम वो बल्ब को बनाते कैसे हो, ऐसे बनाते हो डायग्राम में, सिंबल वो है ना इसका। फॉर एग्जाम्पल, हम लोग जो आ, जो हमारा रजिस्टर होता है वो कुछ इस तरीके का दिखता है, ऐसा ऐसा छोटा सा ऐसा दिखता है रजिस्टर। लेकिन हम रजिस्टेंस कैसे दिखाते हैं, ऐसे दिखाते हैं, तुमने पढ़ा था ना। तो हर एक चीज का एक सिंबल होता है, राइट। तो उसी तरीके से इसका सिंबल क्या है कि तुमको एक लाइन ऐसे बनाना है और उसके ऊपर तुम ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ किधर भी करके ऐसे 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 छोटे छोटे लाइन बना दो। तो a plane mirror is represented by a straight line having number of short oblique lines on one side. Okay, तो एक plane mirror में हम क्या करते हैं, ऐसे एक स्ट्रेट लाइन बनाते हैं और उसके नीचे साइड में ऑब्लिक लाइंस ऊपर ऊपर या नीचे नीचे की तरफ ऐसे बना देते हैं। तो जो साइड में लाइन है हमें पता चल जाता है ये कोटेड है, पेंटेड है एंड ऑल, और ये वाला जो साइड है हमारा वो कैसा है, ये जो हमारा साइड है ये हमारा रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। छठा question, silver metal is one of the best reflectors of light, true है कि फॉल्स है? नीचे तुमको कमेंट में बताना है। ओके, सातवां क्वेश्चन, to protect the silver coating plane mirror is painted by dash, lead peroxide, lead oxide, lead oxy, all of this. अब नीचे तुम्हें इसका कमेंट में आंसर देना है। तो यहां तक हमने बहुत सारी चीजें पढ़ ली है एंड I hope कि आपको plane mirror के बारे में भी काफी सारी क्लैरिटी आ गई होगी। हम इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी करने वाले हैं plane mirror से रिलेटेड, और स्फेरिकल मिरर्स भी पढ़ने वाले हैं, और हमें तो ये भी पढ़ना है कि प्रॉपर्टीज क्या है plane mirror से बने हुए इमेज की। अभी तो हमने बोला कि सेम साइज का होगा, बट वो डिपेंड भी करता है कहाँ रखा हुआ है, लेकिन उसके अलावा और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज है, उन प्रॉपर्टीज के बारे में भी हमें पढ़ना है। तो चलिए काम करते हैं, बात करते हैं उन प्रॉपर्टीज के बारे में कि characteristics of image obtained by a plane mirror. So ये जो टॉपिक है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, characteristics of image obtained in a plane mirror, क्योंकि यहाँ पे आपको कई सारी ऐसी चीजें समझ आएंगी ना जो आगे के चैप्टर को समझना और ज्यादा आसान बनाने वाली है। ठीक है, तो थोड़ा ज्यादा ध्यान देना अनिवार्य है, वरना होगा क्या कि आगे की चीजें जो सिंपल है वो इसलिए नहीं समझ में आएंगी क्योंकि ये चीजें नहीं समझ आई है। ठीक है, चलिए तो ध्यान देते हैं सबसे पहले। अब देखो बहुत सिंपल है, पॉइंट सोर्स। पॉइंट सोर्स का मतलब क्या है कि आप जैसे इमेजिन करो कि मैं तुम्हें दिखाता हूँ पॉइंट सोर्स का मतलब, मेरे पास कुछ है दिखाने के लिए। ओके, कहाँ गया मेरा प्रेजेंटर? अरे यार, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया?
यही तो मुझे बहुत बुरा लगता है कि जब कोई चीज ढूंढो तो मिलता नहीं है, बट कोई बात नहीं, मुझे पता है कि मैं, ए माय गॉड पूरी चीजें गिर गई, बट कोई बात नहीं, तो अपन बाद में सही कर लेंगे। <laughs> तो मैं खटर पटर की आवाज तो आई होगी। तो जैसे मान लो कि ये मेरे पास एक प्रेजेंटर है और इस प्रेजेंटर के अंदर एक छोटा सा बल्ब है और तुमको दिख रहा होगा एक लाइट निकल रही है, कैन you see this? एक लाइट निकल रही है। तो ये जो लाइट है वो सीधी निकल रही है, राइट, एकदम सीधे निकल रही है, फैल नहीं रही है चारों तरफ। तो इसको हम बोलते सकते हैं कि एक पॉइंट सोर्स से लाइट आ रहा है, कि एक छोटा सा पॉइंट है जहां से लाइट आ रहा है। सिंपल है ना, देखो जैसा मैं एग्जांपल से बताता हूँ। मान लो कि एक आईना है तुम्हारे पास, ये एम वन एम टू आईने का नाम है, ठीक है ना, एम वन ऊपर की तरफ, एम टू नीचे की तरफ। और हमारा जो ये डायग्राम है, टेक्स्ट बुक पे एक डायग्राम दिया, वो मैं समझा रहा हूं तुम्हें। Image of a point source form by a mirror, plane mirror. Okay, यहां पे मान लो तुम्हारे पास एक पॉइंट सोर्स है इतनी दूरी पे। पॉइंट सोर्स मतलब छोटा सा एक लाइट का सोर्स है जहां से लाइट निकल रहा है चारों तरफ, बस वो छोटा है बहुत, एकदम पॉइंट जैसा है वो। अब होगा क्या बेटा कि यहां से, ठीक है ना, सबसे पहले तुमको ये समझना कि बहुत सारे लाइट रेज निकल रहे होंगे, ओके, चारों हर डायरेक्शन में, हर डायरेक्शन में ऐसे बहुत सारे लाइट रेज तो निकल रहे होंगे, एम आई राइट? ये जो हमारा सोर्स है इससे बहुत सारे लाइट ऐसे निकल रहे होंगे, चारों तरफ निकल रहे होंगे, राइट? है ये छोटा सोर्स, इसलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं, पॉइंट सोर्स बोल रहे हैं, ओके। और ये वाला एक्सपेरिमेंट तो ये भी बता रहा था हमारा कि light travels in a straight line, देख रहे हो, light travels in a straight line, तुमको दिख रहा होगा <laughs> ऐसा लाइट ट्रैवल कर रही है, ये देखो इधर। <laughs> एनीवे चलो, तो ये बहुत सारे रेज हम नहीं बना सकते क्योंकि हम अगर बहुत सारे रेज बनाएंगे तो हमारे लिए डायग्राम बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इसमें हम क्या करते हैं कि हम कोई भी दो रेज लेंगे खाली। तो मान लो यहां से पॉइंट का नाम है ओ, ओ से एक रे निकला आर वन और एक निकला are to, ये दो रे हमने लिया। ऐसे इनफाइनाइट रेज आ रहे होंगे यहाँ पे, मैं फिर से बता रहा हूँ, ओके। बट हम क्या कर रहे हैं, हम बस दो रे को लेकर के स्टडी कर रहे हैं। अच्छा, ये जो दोनों रे आए हैं वो as per law of reflection क्या हो जाएंगे, रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे नॉर्मल बनेगा एक परपेंडिकुलर टू द सरफेस, तो हमारा जो आईना था उसके परपेंडिकुलर 90 डिग्री पे बन गया। और उसके बाद क्या होगा, ये रिफ्लेक्ट कर जाएंगे as per laws of reflection. तो ये रिफ्लेक्ट कर गए as per law of reflection, इसका नाम एस वन एस टू है। As per law of reflection बोलने का मतलब क्या भैया, तो मैं बताता हूँ इसका मतलब क्या बेटे। यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा और यहाँ पे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होगा, यहाँ पे भी एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा, यहाँ पे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होगा। और ये angle of incidence will be equal to angle of reflection, angle of incidence will be equal to angle of reflection. Incident ray एक तरफ, रिफ्लेक्टेड रे एक तरफ, इंसिडेंट रे एक तरफ, रिफ्लेक्टेड रे एक तरफ। समझ आया? समझ आया क्या? जो हमने दो लॉ पढ़ा था वो फॉलो होगा कुल मिला के। अब मुझे एक बात बताओ तुम, सिंपल सा नॉलेज से मेरे को एक बात बताना, ये जो ऑब्जेक्ट है मेरा, पॉइंट सोर्स जो है मेरा ये वाला, ये पॉइंट सोर्स मुझे कहां दिखेगा? तुम दिमाग लगा के मुझे बताओ, ये पॉइंट सोर्स मुझे कहां दिखेगा? ऑब्वियसली आईना के अंदर दिखेगा ना, आईने के बाहर है तो आईने के अंदर दिखेगा, तो यहां पे कहीं दिखेगा ना, यहां पे कहीं दिखेगा। अब मुझे यही साबित करना है, गॉट it? लेकिन अगर ये दो रेज को मैं अगर इनफाइनाइट एक्सटेंड भी करूं, इन दो रेज को जो S1 S2 है, जो रिफ्लेक्टेड रेज है, इनको अगर मैं इनफाइनाइट एक्सटेंड भी करूं तो भी ये दोनों कभी एक दूसरे को मीट नहीं करने वाले हैं। This two rays are never going to meet each other. तो हम आगे की तरफ जब एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, जैसे S1 S2 एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, तो हम आगे की तरफ एक्सटेंड ना करके हम पीछे की तरफ एक्सटेंड करेंगे। तो हमने जब पीछे की तरफ एक्सटेंड किया तो हमको ये दोनों इस पॉइंट पे मिलते हुए नजर आए, और मैं कहता हूं कि इसी पॉइंट पे मुझे मेरा इमेज दिखेगा। समझ आया? इसी पॉइंट पे मुझे क्या दिखेगा, मेरा इमेज दिखेगा इतना अंदर। Got it? तो O1 क्या है, बेसिकली इमेज है O का, O जो मेरा पॉइंट सोर्स था उसका इमेज है। एक बार फिर से करें चीजों को थोड़ा सिंपल रखने के लिए। तो मेरे पास एक आईना था M1 M2, एक मेरे पास लाइट का सोर्स था इधर कितनी दूरी पे रखते हुए, मुझे साबित करना है कि वो यहां कहीं तो दिखेगा। कैसे करेंगे हम? इस लाइट से इनफाइनाइट रेज निकल रहे होंगे, हम कोई भी दो रे लेंगे R1 R2, वो दोनों रे रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। नॉर्मल यहाँ पे बनाया हमने, वो दोनों रिफ्लेक्ट हो गए S1 S2। क्योंकि ये S1 S2 आगे मीट नहीं करने वाला है तो हम क्या करने वाले हैं, इसको पीछे की तरफ स्केल लेकर के बनाएंगे। तो मैंने ऐसे बना दिया पीछे की तरफ और उस पॉइंट पे मीट कर गए, तो उसी पॉइंट पे मेरा इमेज बन रहा है। समझ आया? इतना मुझे साबित करना था। क्लियर हो गया? अब ये वाला डायग्राम देख के मैं कुछ चीजें बोल सकता हूं और वो ध्यान से सुनना क्योंकि यही चीजें इंपॉर्टेंट है। The reflected rays do not actually meet. जो S1 S2 था वो क्या था, रिफ्लेक्टेड रेज था ना, ब्लू वाला। क्या वो दोनों एक्चुअली मीट कर रहे हैं एक दूसरे से? नहीं। The reflected ray do not actually meet, इसीलिए जो इमेज बन रहा है वो वर्चुअल इमेज है। वर्चुअल इमेज मतलब नकली इमेज है। क्या ये सही में लाइट है? नहीं, ये तो लाइट का इमेज है, नकली इमेज है। समझ रहे हो? ये लाइट का नकली इमेज है, तो मैं इसको क्या बुलाता हूं, वर्चुअल इमेज। इसको क्या मिलाता हूं मैं, वर्चुअल इमेज। हमेशा वर्चुअल इमेज तभी फॉर्म होगा जब रिफ्लेक्टेड रे एक दूसरे से कहीं मीट नहीं कर रहे हैं। जैसे S1 S2 जो रिफ्लेक्ट होकर के आ रहा था आईने से, येलो वाले इंसिडेंट रे थे, ये जो येलो वाले हैं तुम्हारे, देखो यहाँ पे, ये येलो वाले तुम्हारे इंसिडेंट रे हैं और ये ब्लू वाले तुम्हारे रिफ्लेक्टेड रेज हैं। तो ये दोनों एक दूसरे से मीट नहीं कर रहे, टकरा नहीं रहे एक दूसरे से, इसीलिए ये जो इमेज है वो वर्चुअल इमेज है। अच्छा, दूसरी बात ये है यहाँ पे कि OM1 is equal to O1M1, तो मतलब क्या बोलना चाह रहे हो, हमने क्या बोला कि भैया OM1, ये है OM1, मान लो ये 2 सेंटीमीटर है, तो O1M1 ये हो गया, ये भी 2 ही सेंटीमीटर होगा। तो इससे साबित क्या होता है भैया कि जितना दूरी पे ऑब्जेक्ट है उतना ही दूरी पे इमेज बनेगा। समझ आया? आईने से जितना दूर ऑब्जेक्ट है उतना ही दूरी पे तुम्हारा इमेज बनने वाला है। एक बार फिर से, आईने से जितनी दूरी पे ऑब्जेक्ट है उतनी ही दूरी पे इमेज बनने वाला है। एक बार फिर से, आईने से जितनी दूरी पे ऑब्जेक्ट है उतनी दूरी पे इमेज बनने वाला है। समझ आ गया? अब देखो दूसरा diagram, extended source. Point source मतलब एक छोटा सा सोर्स, एक्सटेंडेड सोर्स मतलब बड़ा सोर्स। फॉर एग्जाम्पल ये पेन ले लो, फॉर एग्जाम्पल ये माउस ले लो, फॉर एग्जाम्पल मुझे ले लो, बड़ा सोर्स कुल मिला के एक्सटेंडेड सोर्स का मतलब, ठीक है। तो मान लो इंसिडेंट रे आए ऐसे पैरेलल आए, बहुत दूर से आ रहे हैं। हम क्या बोल रहे हैं कि बहुत दूर से आ रहे हैं ये rays, rays falling on a mirror normal to its surface, मतलब यहाँ पे एक नॉर्मल होगा ना, यहाँ पे एक नॉर्मल तो बनाओगे ना तुम लोग ऐसे टा, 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 मैं रेड कलर से बनाता हूँ कि तुम्हें दिखे। तो यहाँ पे एक नॉर्मल बनाओगे सरफेस से 90 डिग्री, यहाँ पे भी एक नॉर्मल बनाओगे सरफेस से 90 डिग्री, यहाँ पे भी एक नॉर्मल बनाओगे सरफेस से 90 डिग्री। अगर लाइट रेज सीधे गिर रहे हैं तो अब एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होगा, जीरो डिग्री। तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होगा, जीरो डिग्री। सिंपल है, इसको ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड बनाओ तो लाइट ऐसे ही चले जाएंगे, वापस चले जाएंगे रिफ्लेक्टेड एज ब्लू वाले। अगर लाइट रेज ना स्ट्रेट गिरेंगे ना 90 डिग्री पे तो 90 डिग्री पे निकल जाएंगे। Got it? मतलब सरफेस से 90 डिग्री की बात कर रहा हूं, ओके। और ये जीरो क्या बोल रहा हूं, नॉर्मल से बोल रहा हूं मैं, दोनों अलग है। एनीवे पॉइंट क्या है कि अगर लाइट बहुत दूरी से आ रहा है, सीधे सीधे आ रहा है, तो सीधे सीधे वापस चले जाएंगे, हमको पूरा का पूरा दिखेगा। जैसे अगर अभी मैं तुम्हारे सामने खड़े हो जाता हूँ एक रूम में, तो मैं पूरा दिखूंगा ना तुम्हें, क्योंकि बहुत सारे लाइट मुझसे टकरा रहे हैं और सारे लाइट टकरा करके तुम्हारी आंखों में जा रहे हैं, मैं तुम्हें पूरा दिख रहा हूँ कुल मिला के। समझ आया? ओके, नेक्स्ट देखो, तुम्हें एक बात समझनी पड़ेगी। एक्सटेंडेड सोर्स में तुम ये वाला डायग्राम देखो, अब तुमको ज्यादा ज्यादा आसानी से समझ में आएगा। जैसे मान लो मुझे छोड़ो, ये पेंसिल है, पी क्यू ये पेंसिल है, तो अगर तुम आईने में देखोगे तो तुमको क्या दिखेगा? क्या पेंसिल का खाली टोक दिखेगा कि खाली इरेजर दिखेगा कि खाली बीच का सरफेस दिखेगा? तुम्हें क्या दिखेगा? तुम्हें तो पूरा पेंसिल दिखेगा ना, यहाँ पे तुम्हें तो पूरा पेंसिल दिखने वाला है ना। तो हम यही बोलने की कोशिश करते हैं कि एक एक्सटेंडेड सोर्स हमें mirror में पूरा दिखाई देता है, सिंपल। Got it? एक एक्सटेंडेड सोर्स हमें mirror में पूरा का पूरा दिखाई देता है, पॉइंट सोर्स पॉइंट सोर्स जैसा दिखाई देता है, सिंपल है, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड क्यों बनाना। चलो अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट टॉपिक को देखते हैं। हम अब कैरेक्टरिस्टिक पढ़ रहे हैं images obtained by plane mirror. Okay, तो यहां पे देखो, अगर मैं अपना लेफ्ट हैंड उठाता हूं, stand in front of a mirror and raise your left hand, your image will in the mirror will raise right hand. अगर मैं लेफ्ट उठाता हूं तो आईने में राइट उठेगा, समझ आ रहा है? अगर तुम राइट उठाते हो तो आईने में लेफ्ट उठेगा, गॉट it? तो अगर तुम अपना राइट हैंड उठाते हो तो आईने में लेफ्ट हैंड उठेगा, उल्टा होगा। इस चीज को बोला जाता है, ठीक है, it means the right and the left sides are interchange in the image formed in the plane mirror. मतलब जो plane mirror होता है उसमें तुम्हारा राइट और लेफ्ट इंटरचेंज हो जाता है। मतलब एक आईने के सामने अगर मान लो ये आईना है, मैं लेफ्ट राइट उठा रहा हूँ, तुम उठाओ राइट, तो ऐसा उल्टा दिखेगा, आईने के सामने उल्टा दिखेगा, समझ रहे हो? आईने में उल्टा दिखेगा, राइट का लेफ्ट, लेफ्ट का राइट हो जाएगा, गॉट it? और इसी चीज को बोला जाता है लैटरल इन्वर्जन। इसका जो शब्दों में नाम है that is lateral inversion, कि जो plane mirror के अंदर इमेजेस बनती है वो लैटरली इन्वर्टेड होती है, और यही कारण है, ठीक है ना, लेटरली इन्वर्टेड होती है, यही कारण है कि तुमने देखा होगा एम्बुलेंस के ऊपर उल्टा लिखा हुआ है A M B U L A N C. तो क्या होता है, मान लो कि ये कोई दूसरा गाड़ी है जिसका आईना है, मतलब मैं आगे चला रहा हूँ, पीछे एक एम्बुलेंस है, तो मैं अपने आईने में देखूंगा ना, साइड mirror में देखूंगा, तो मुझे जो ये एम्बुलेंस है जब मेरी तरफ आएगा तो मुझे सीधा नजर आएगा।
Got it? मुझे कैसा नजर आएगा? सीधा नजर आएगा, क्योंकि आईने में चीजें कैसे होती है, लेटरली इन्वर्टेड होती है। तो ये लेटरली इन्वर्टेड लिखा जाता है कि तुम आगे वाले इंसान को सीधा दिखे, वरना आगे वाले इंसान को उल्टा दिखेगा। समझ आया? बढ़िया है ना? चलो अब आठवां क्वेश्चन का जवाब बताओ। The right and the left sides are dash in the image formed in a plane mirror. Remains same, interchange, mixed, none of this. Answer क्या होगा कमेंट्स में बताना है। अच्छा, उसके बाद अभी यहां तक अगर तुम्हें बहुत अच्छे से समझ आ गया तो अब अगला टॉपिक हमारा एक छोटा सा न्यूमेरिकल वाला टॉपिक है। बेसिकली इस इन टाइप के न्यूमेरिकल्स को हम टाइप ए न्यूमेरिकल बुलाते हैं इस चैप्टर। तुम बोलोगे क्या है नहीं है, मैं अच्छे से समझाता हूँ, बहुत ईजी है, बहुत मतलब सुपर ईजी है। देखो, तुम कभी बाल कटाने गए हो? मान लो तुम एक लड़का हो या लड़की हो, तुम अगर कभी बाल कटाने गए होगे, अगर नहीं कटाया आज तक तो कितना लंबा तुम्हारा बाल होगा तुम ही जानो, इरिस्पेक्टिव ऑफ your religion, ठीक है, कई रिलीजन में बाल नहीं कटाते। तो मुझे बताओ, जब तुम एक आईने जा, जाते हो बेसिकली, तो तुमको कुछ ऐसा सिचुएशन दिखता है कि इमेज के अंदर इमेज, इमेज के अंदर इमेज, इमेज के अंदर इमेज, ऐसा मान लो तुम आगे आगे, आगे देख के बाल कटा रहे हो, ठीक है, मैं तो देख चुका हूँ, और पीछे भी एक आईना लगा हुआ है, तो मुझे क्या दिखता है कि बहुत सारे इमेजेस बन रहे हैं, मल्टीपल इमेजेस बन रहे हैं, बनते हैं ना। अब ये फोटो को ध्यान से देखो, इस फोटो में तुमको वही दिख रहा होगा कि इसके मल्टीपल इमेजेस बन रहे हैं। Can you see this? Multiple images बन रहे हैं इस बंदे के। ओके, तो हम क्या बोल रहे हैं, when an object is kept in between two inclined plane mirrors, we may get images of the, we may get many images of that object, of the object. मतलब क्या है कि अगर दो बेसिकली समझना, ठीक है, this is because the light of rays reflection after one mirror falls on the other mirror. मैं शब्दों में समझाता हूं तुमको सिंपली, ठीक है ना, शब्दों में समझाता हूं, रुको। अच्छा, एक ये लाइन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा बता देता हूं। मुझे थोड़ी ना सर्दी है, ओके, और वो सर्दी के कारण क्या होता है कि इंसान के नाकों पे बहुत इचिंग होती है। तो तुमने नोटिस किया होगा सर नाक क्यों खुजा रहे हो इतना, बड़े वीडियो भी बनाना जरूरी था, ठीक है, बच्चों को पढ़ना भी पढ़ना भी है, राइट। तो देखो, the number of images form depends upon the angle A between the two mirrors. इतना पढ़ लिया, अब ध्यान से देखना, ठीक है ना, ये फॉर्मूला है, ओके। ए क्या है, दो mirror के बीच का एक एंगल, और ये एन कितने इमेजेस बने हैं, 360 डिग्री एक एंगल है और माइनस वन हम कर रहे हैं। अब देखो मैं समझाता हूँ तुमको क्या है, मैं कहना क्या चाह रहा था, बहुत इजीली समझाता हूं मैं तुम्हें, वो शब्दों में क्या क्या लिखा हुआ है। देखो जैसे यहाँ पे अगर तुम देखोगे तो मान लो ये एक आईना है, ओके, दिख रहा होगा ना, <laughs> ये भी एक आईना है मान लो। अब ये दो आईना को मैं कितने डिग्री पे रख रहा हूँ, इनके बीच में कितना एंगल है, समझ रहे हो? देखो एंगल अभी बहुत है, घट रहा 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 है, और इसके बीच में अब मान लो कि यहाँ पे मान लो ये दोनों आईने हैं, ओके, और इन आईनों के बीच में मैंने कोई ऑब्जेक्ट रख दिया, तो इसके कितने इमेजेस बनेंगे, ये टोटली इस बात पे डिपेंड करता है कि ये दोनों आईनों के बीच का एंगल कितना है। समझ आया? ये दो आईने के बीच का एंगल कितना है। चलो एक काम करते देखते हैं, ठीक है ना, अभी काम करते हैं, कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। और फॉर्मूला क्या है उसका, n is equal to number of images is equal to 360 degree upon A, दोनों आईने के बीच का एंगल माइनस वन। चलो देखते हैं, ठीक है ना। तो मान लो कि यहाँ पे दो आईने हैं, तुमको फोटो में दिख रहा होगा कि 90 डिग्री पे रखे हुए हैं। कितने इमेजेस दिख रहे हैं तुमको, एक दो तीन इमेजेस दिख रहे हैं, हमें राइट, 90 डिग्री पे। तो हम प्रूव करते हैं इसको। Example, if the angle between the two mirrors is 90 degree, तो ये फॉर्मूला में हम डालते हैं एन ए के जगह 90 डिग्री आ जाएगा, 360 डिग्री अपॉन 90 माइनस 1। अब यहाँ पे कैलकुलेशन कैसे करोगे तुम, देखो ना, ये जीरो ये जीरो कट, नाइन वन जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो four minus one, four minus one कितना आएगा, थ्री। तो तीन इमेजेस मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं? सिंपल है ना। आप देखो सवाल क्या है, if the number of images is three then the angle between the two mirror. इसका जवाब तो सबको देना है, अभी अभी बताया था। एंगल कितना होगा, तो ऐसे उल्टा सुल्टा क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में, तुमको नीचे कमेंट में जवाब देना है, ठीक है। चलिए आपने दे दिया होगा, आगे बढ़ते हैं। अभी हम लोग सीधे ये टाइप ए के न्यूमेरिकल्स करते हैं। टाइप ए के जो न्यूमेरिकल्स है वो इस फॉर्मूले पे बेस्ड है। ए मतलब एन मतलब नंबर ऑफ इमेजेस, ए मतलब एंगल बिटवीन the mirror. तो हम कुछ अलग अलग सिचुएशन देखेंगे और ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। कुल मिला के इतना ही करना है, ओके, और कुछ नहीं करना है। तो पहला सिचुएशन देखते हैं हम लोग। पहला सिचुएशन हमको क्या बोला है कि a bird is sitting in front of two plane mirror. तो दो plane mirror के सामने एक बर्ड बैठी हुई है और वो दोनों plane mirror एक दूसरे से 60 डिग्री पे है। ओके, कितने इमेजेस बनेंगे बर्ड के उस mirror में? 60 डिग्री है, तो सिंपल है ना। गिवन क्या एंगल बिटवीन हमें दो mirror कितना दिया है, 60 डिग्री दिया है। हमें इमेजेस ढूंढने हैं, नंबर ऑफ इमेजेस। फॉर्मूला है n is equal to 360 degree upon A minus one. तो करो 360 डिग्री अपॉन 60, एंगल 60 था, माइनस वन। ओके, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, देखो जीरो जीरो कट हो जाएगा, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स माइनस वन कितना आ जाएगा पांच। तो आंसर क्या है इसका, पांच। हार्ड नहीं है, इजी है। देखो अगला क्वेश्चन देखो, A coin is kept in front of two plane mirror inclined to each other. If the three images of the coin are seen in that, uh, what is the angle between the mirror? एक कॉइन को दो mirror के बीच में रखा हुआ, तुमको तीन इमेजेस दिख रहे हैं, तुमको आंसर याद होगा 90 आएगा इसका। तो देखो ना हमें क्या ढूंढना है, नंबर ऑफ इमेजेस तीन दे दिया, एंगल हमें ढूंढना है, फॉर्मूला हमारा ये है। Okay, angle between the mirror हमें ढूंढना है। अब देखो यहाँ पे ये हमारा फॉर्मूला है, नंबर ऑफ इमेजेस तीन हमें दे दिया है, ये हमें ढूंढना है। तो कैसे ढूंढोगे, इसको उधर लेके जाओ, इसको इधर लेके आओ, सिंपल है ना। या फिर डायरेक्टली एक काम करो, ये जो तुम्हारा है देखो इसको सॉल्व करने का कैलकुलेशन अपना अपना हो सकता है भाई, समझ रहे हो ना, सबका कैलकुलेशन अपना अपना हो सकता है। तुम जैसे कैलकुलेशन करना है तुम कर सकते हो। जैसे मान लो थ्री, ये माइनस वन को उधर लेके आओगे तो प्लस वन हो जाएगा, तो फोर हो गया, ओके, और बाकी ये थ्री सिक्सटी डिग्री अपॉन ए को ऐसे ही रहने दो, तो ये हो गया तुम्हारा four is equal to three sixty degree divide by A. Calculation अपना अपना हो सकता है। अब इस ए को उधर भेज दो, ए को उधर भेज दो, तो ये हो जाएगा फोर, ओके, और into A is equal to three sixty degree, okay. अब इस फोर uh, को नीचे ले आओ, तो ए इज इक्वल टू क्या आ जाएगा तुम्हारा, सिंपल, तो मैं बहुत लंबा कैलकुलेशन कर रहा हूँ, इतना करने की जरूरत नहीं है। फोर, तो फोर वन जा फोर, और ये क्या हो जाएगा तुम्हारा फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, तो ये नाइन और ऊपर का जीरो एक आ गया, तो नाइनटी डिग्री आया। ऐसे हमको पता ही था इसका आंसर नाइनटी आने वाला। तो अलग अलग तरीके से तुम कैलकुलेशन कर सकते हैं, आंसर आ जाएगा, सिंपल है, ठीक है। अच्छा देखो, अब boy is sitting in front of two plane mirror inclined at 120 degree.
How many images the boy will be see in the mirror. Simple है ना, हमें दिया हुआ है एंगल दिया 120 डिग्री, नंबर ऑफ इमेजेस ढूंढना है, सेम वही फॉर्मूला। तो देखो डाल दो n is equal to 360 upon 120 minus 1, तो ये कितना हो जाएगा 0 0 कट, 12 1 जा 12, 12 3 जा 36, तो 3 माइनस 1 2 आ जाएगा आंसर। ओके, तो इस टाइप के न्यूमेरिकल्स बहुत इजी न्यूमेरिकल्स है। ओके, इनफैक्ट इस चैप्टर में सारे के सारे इजी न्यूमेरिकल्स, तीन चार टाइप के न्यूमेरिकल्स है, सारे इजी है, बाद में मिक्स करके पूछा। ओके, चलो तो यहां तक अगर क्लियर हो गया तो अब आगे बढ़ते हैं। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, अगर अब तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो क्यों नहीं किया भैया, ज्वाइन कर लेना। या फिर जो व्हाट्सएप चैनल है उसको तो बिल्कुल ज्वाइन कर लो, उस पर बहुत सारी चीजें हम डालते रहते हैं, अपडेट आता रहता है। अब हमारा plane mirror वाला पार्ट यहाँ पे पूरा चैप्टर में कंप्लीट होता है और यहां से आगे स्फेरिकल mirror वाला पार्ट शुरू होता है। अगर मैं तुमको एक बेसिक दिखाने जाऊँ कि कितना कुछ है पढ़ने के लिए, तो स्फेरिकल mirror से रिलेटेड छोटी छोटी से टॉपिक्स है, उससे रिलेटेड थोड़े थोड़े से टर्म है और बस खत्म, फिर न्यूमेरिकल वाली बात, ठीक है ना। तो स्फेरिकल mirror को थोड़ा अच्छे से समझते हैं। स्फेरिकल mirror में हमें दो mirror पढ़ना है, एक है कॉन्वेक्स mirror और एक है कॉनकेव mirror. अब यहीं पे मैं आपको बोलता हूँ केव के अंदर सारी चीजें निगेटिव होती है, ये बात याद रखना। बाद में बाकी चीजें बाद में देखेंगे कि रीजन क्या है, नहीं है, कैसा है, वैसा है, ऐसा है, कैसा है, बट याद रखना केव के अंदर सारी चीजें निगेटिव होती है, इस बात को आप लोग याद रखो। क्लियर है? केव के अंदर सारी चीजें कैसी होती है बेटा? निगेटिव होती है। चलो बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं। अब देखो कॉन्वेक्स mirror, तुम बोलोगे सर ये क्या है कॉन्वेक्स mirror, ठीक है, और कॉनकेव mirror, ये दो स्फेरिकल mirror है। अगर एक mirror का आउटर सरफेस, अच्छा सबसे पहले ये समझो कि ये स्फेरिकल mirror है। स्फेरिकल mirror का मतलब क्या होता है कि इसको हम बनाते हैं एक स्पीयर से। ओके, तो जैसे मान लो ये मेरा पूरा स्पीयर है, अब इस स्पीयर को मैं काटूंगा और उससे मैं बेसिकली एक mirror बनाऊंगा। Got it? तो आउटर सरफेस मतलब ये वाला बाहरी सरफेस इधर से, और इनर सरफेस मतलब ये केव जैसा सरफेस, गुफा जैसा सरफेस, ऐसे चांद की तरह। Got it? तो बाहर की तरफ से देख रहे हैं, अंदर की तरफ से देख रहे हैं। तो कॉन्वेक्स mirror वो mirror होता है if the outer surface of the spherical mirror is reflecting, बाहरी सरफेस जो है, मतलब जो बॉल था उसमें बाहर की तरफ इमेज दिख रहा है, is called as a convex mirror. तो देखो यहाँ पे ये बॉल का एक छोटा सा हिस्सा है, स्पीयर का एक छोटा सा हिस्सा है, और बाहर की तरफ तो इमेज दिखेगा, रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। अंदर की तरफ हमने पेंट कर दिया है, इनर सरफेस पे हमने क्या कर दिया है, पेंट कर दिया है, और बाहर की तरफ क्या है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, जो आईना है बेसिकली व्हाइट कलर का। Got it? ये ओपेक सरफेस हमने इसको पेंट कर दिया जैसे हम करते हैं नॉर्मल। अच्छा, कॉनकेव mirror इसका उल्टा, if the inner surface of the spherical mirror is reflecting, अब अगर अंदर वाला सरफेस रिफ्लेक्टिंग है तो हम उसको कॉनकेव mirror बोलते हैं। फॉर एग्जांपल इसको इस तरीके से देखा जाता है, स्फीयर को दो हिस्से किए तो इस साइड वाला हिस्सा, गॉट it? ये अंदर की तरफ से क्या होता है, रिफ्लेक्टिंग होता है, बाहर की तरफ से हम पेंट कर देते हैं। तो अंदर की तरफ से रिफ्लेक्टिंग है, बाहर की तरफ से पेंट कर दिया, ओपेक कर दिया है।
Got it? तो अब तुम्हें समझ आ गया कॉन्केव क्या होता है, कॉन्वेक्स क्या होता है। अब देखो, एक कॉन्वेक्स mirror की अगर मैं बात करूंगा, ठीक है, तो अगर एक कॉन्वेक्स mirror पे अभी बहुत प्यारी सी एक चीज है, ये चीज तुम्हें शायद अभी समझ नहीं आएगा, लेकिन तुमको क्या करना है, इसको बिल्कुल याद कर लेना है। ओके, इसको तुमको बिल्कुल लर्न कर लेना है, इसको बिल्कुल रट लेना है, याद कर लेना है। मैं इसको एक्सप्लेनेशन मैं इसका आगे दूंगा थोड़ी देर बाद। Got it? जब हम बेसिकली छह केसेस है हमारे, वो छह केसेस जब हम पढ़ेंगे तब मैं इसका एक्सप्लेनेशन तुम्हें डिटेल में दूंगा। Got it? अभी तुमको क्या करना है, इसको बिल्कुल रट लेना है। तो मान लो कि एक कॉन्वेक्स mirror है और इस कॉन्वेक्स mirror पे से ना, अब एक चीज और तुम्हें याद रखना है, लाइट हमेशा लेफ्ट साइड से आएगा। ओके, लाइट हमेशा लेफ्ट साइड से आएगा, ये भी मैं आगे आपको पढ़ाने वाला हूं, बट अभी एकदम याद कर लो इसको। तो एक कॉन्वेक्स mirror है और मान लो लेफ्ट साइड से ऐसे लाइट रे आ रहे हैं, ये सारे लाइट ब्लू कलर के जो है वो कैसे एक दूसरे से पैरेलल है। ओके, तो when parallel rays are incident on a convex mirror, तो ये सारे रेज क्या होते हैं, रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, बिल्कुल रिफ्लेक्ट होंगे और बिल्कुल laws of reflection के हिसाब से होंगे, angle of incidence is equal to angle of reflection. तो ये सारे इस तरीके से रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। Got it? ये सारे ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाएंगे, रेड कलर वाले रिफ्लेक्टेड है। लेकिन अगर तुम यहाँ पे ध्यान से एक चीज को देखोगे तो एक कॉन्वेक्स mirror पे जब लाइट रे गिरे parallel, okay, parallel rays of light जब लेफ्ट से आया और गिरा, तो सारे लाइट एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। Can you see this? ये सब एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, सारे रेज एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, कोई भी मीट नहीं करने वाला है कभी। Every ray is going away from each other. अगर ऐसा सिचुएशन है, ठीक है, after reflection rays are going away from each other, तो हम ऐसे mirror को बोलते हैं डाइवर्जिंग mirror, जो चीजों को डाइवर्ज कर रहा है। डाइवर्जिंग का मतलब क्या होता है, जिससे चीजें एक दूसरे से दूर जा रही हैं। क्लियर है? जिससे चीजें एक दूसरे से दूर जा रही हैं, this is a diverging mirror. Everyone please दिमाग में लाओ इस बात को, this is a diverging mirror. Diverging mirror मतलब चीजें एक दूसरे से दूर जा रही हैं। Got it? तो हमको ये बात ना बिल्कुल याद कर लेना है। क्या याद कर लेना हमें, कि कॉन्वेक्स mirror कैसा होता है, एक डाइवर्जिंग mirror होता है, डाइवर्जिंग mirror होता है। इसको याद कर लो बिल्कुल, समझ आया क्यों है, क्योंकि लाइट रेज ऐसे दूर जा रही है। वहीं पे जो कॉन्केव mirror है, लाइट हमेशा कहां से आएगा बेटा, लेफ्ट से आएगा। तो अगर parallel rays of light incident हो रहा है यहां पे भी, तो ये भी as per law of reflection ही होगा, सब कुछ भी लॉ ऑफ reflection के विपरीत नहीं जा रहा है, लेकिन ये सारे रे ऑफ लाइट एक पॉइंट पे मीट करते हैं, सारे रे ऑफ लाइट एक पॉइंट पे मीट करते हैं, सब एक दूसरे के पास आ रहे हैं, तुम देखोगे सब मीट कर रहे हैं, क्योंकि सारे रेज ऑफ लाइट एक सिंगल पॉइंट पे मीट कर रहे हैं, ठीक है ना, meet at a single point. तो हम बोलते हैं कि ये mirror को हम एक कन्वर्जिंग mirror बुलाते हैं। क्या बोलते हैं? कन्वर्जिंग mirror बुलाते हैं। वो डाइवर्जिंग था, ये कन्वर्जिंग है। तो concave mirror is a converging mirror.
ओके, तो तुम्हें दो बातें बिल्कुल याद रखनी है कि convex mirror is a dash mirror, अभी बताया था, इसको एकदम याद रखना है, एग्जाम में पूछते हैं, ओरल में पूछते हैं, बार बार पूछते हैं। ओके, दूर जा रही थी इसलिए वो क्या है, मैं यहाँ आंसर भी बता रहा हूं, तुम भी नीचे कमेंट में बताओगे, डाइवर्जिंग है। ओके, एंड कॉन्केव mirror कैसा mirror होता है बेटा? कॉन्केव mirror कैसा होता है? Concave mirror is a converging mirror, इसको बिल्कुल याद रखना है। Which of the following mirror has curve outward, बाहर की तरफ कर्व किसका होता है? कॉन्केव का होता है, कॉन्वेक्स का होता है, बोथ का होता है, नन का होता है। लेफ्ट की तरफ से देखना है हमेशा, हमेशा लाइट लेफ्ट की तरफ से आएगा, तुम लेफ्ट की तरफ से ही देखोगे, राइट की तरफ से कोई लेना देना ही नहीं है। तो लेफ्ट की तरफ बाहर कौन निकला हुआ है, कॉन्केव की कॉन्वेक्स, बताओ। अब ऐसे जब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं ना, देखो अब नंबर तुम्हें दिख रहा होगा वन टू थ्री वापस स्टार्ट हो गया, क्योंकि हमने plane mirror से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन किया और अब स्फेरिकल mirror से रिलेटेड चीजें कर रहे हैं। तो I hope कि तुमने इसका जवाब दे दिया होगा और यहां तक अपने बेसिक हमने आइडिया आ गया है कि भैया कॉन्केव क्या होता है, कॉन्वेक्स क्या होता है, स्फेरिकल mirror क्या होता है। अब बहुत सारे कॉमन टर्म्स हैं, बहुत सारे कॉमन टर्म्स हैं, जिन कॉमन टर्म्स को हमको बेसिकली अच्छे से समझना है कि जो पीछे हमने बात किया कि कन्वर्जिंग है, डाइवर्जिंग है, और इसके बाद जो हम ये वाले रे डायग्राम्स बेसिकली करने वाले हैं, ओके, ये जो छह सात हमारे रे डायग्राम्स है, ओके, ये रे डायग्राम्स हमें तब बहुत अच्छे से समझ में आएगा जब हमें ये कॉमन टर्म समझ में आ जाए। Is it very much clear? तो भैया कॉमन टर्म्स वाला टॉपिक कहाँ गया? Spherical mirror, common terms, okay, नहीं ये तो रे डायग्राम्स है, मैं भूआ। ओके, कॉमन टर्म्स में एक दो तीन चार पांच छह, छह कॉमन टर्म्स है बेसिकली। ओके, तो हम ये छह के छह कॉमन टर्म्स पढ़ते हैं अच्छे से। तो हमारा जो पहला कॉमन टर्म है that is centre of curvature. And remember ये सारी चीजें तुमको टेंथ स्टैंडर्ड में भी काम आने वाली है। अब तुम ऑब्वियसली बोलोगे ये सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर आपको पता है कि एक जो हम mirror बना रहे हैं बेसिकली वो एक स्पीयर से बना रहे हैं, तो ये हमारा एक स्फेरिकल शेप है, सर्कल जैसा दिख रहा है, तो इस सर्कल का एक सेंटर होगा कि नहीं होगा? इसी सेंटर को हम सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। बाकी इसी में से हम लोग हमारा mirror बनाते हैं। तो देखो the centre of the sphere, sphere का सेंटर जिससे of which mirror is a part, जिसका mirror एक पार्ट है, is called as centre of curvature of the mirror. Simple है, स्पीयर का सेंटर जिससे हम mirror बनाने वाले हैं। अब देखो मान लो हमें mirror बनाना है तो हम क्या करेंगे, ऑब्वियसली हम क्या करेंगे, बाकी चीजें जो हमें नहीं चाहिए वो हटा देंगे। अब ये हमारा mirror मिल, मिल गया और ये हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर है। अब इस mirror के एग्जैक्टली बीच में, ठीक है ना, इस mirror के एग्जैक्टली बीच में एक पॉइंट होगा, उस पॉइंट को हम बोलते हैं पोल। अब देखो बाहर से कोटेड है, अंदर से रिफ्लेक्टिंग है, तो ये हमारे पास एक कॉन्केव mirror है। अब ध्यान से देखो, यहां पे एग्जैक्टली जो एक पॉइंट है बीच में इसके, उसको हम पोल बोलते हैं। The centre of the mirror surface is called at called as its pole. तो ये जो पूरा mirror है इसका जो सेंटर है इसको हम क्या बुलाते हैं, इसको हम इसका पोल बुलाते हैं।
अब एक अगला टर्म है हमारा प्रिंसिपल एक्सिस। तो भैया सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल पे स्केल रख दो और एक लाइन बना दो, इमेजिनरी लाइन। तो ये क्या बोलेंगे हम, the straight line passing through the pole and centre of curvature of the mirror is called as its principal axis. तो ये देखो एक स्ट्रेट लाइन जो पास हो रहा है इसको हम क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस। स्केल रख दो, दोनों में से एक लाइन पास कर दो, तो ये हो गया प्रिंसिपल एक्सिस। यहां तक क्लियर है। अब अगला देखो रेडियस ऑफ कर्वेचर, जरा याद करने की कोशिश करो। ये जो पूरा था वो क्या था, एक सर्कल था, एक स्पीयर था। तो ये वाला जो पार्ट है ये क्या है, अरे भैया ये तो रेडियस ही है, बिल्कुल सही, ये हमारा रेडियस है। तो उस कर्व का रेडियस है, बेसिकली स्पीयर का रेडियस है एक तरीके से। तो हम लोग क्या बोलते हैं कि यहां से यहां तक का जो हमारा डिस्टेंस है, ओके, यहां से हर एक डिस्टेंस को हम कहां से मेजर करते हैं, पोल से मेजर करते हैं। तो पोल से लेके सेंटर ऑफ कर्वेचर तक का जो ये डिस्टेंस है ये कुछ और नहीं है, ये बेसिकली रेडियस है इस पूरे कर्व का। तो हम क्या बोलते हैं, the radius of the sphere of which the mirror is a part. उस स्पीयर का रेडियस जिससे हमारा mirror बना है उसको हम बोलते हैं radius of curvature of the mirror. Clear है। अगला टर्म देखो क्या है, प्रिंसिपल फोकस। सिंपल है, सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के एग्जैक्टली बीच में, जैसे अगर ये चार सेंटीमीटर का है तो यहां से दो सेंटीमीटर, यहां से दो सेंटीमीटर, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के एग्जैक्टली बीच में प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर एक पॉइंट बनाओ, वो है तुम्हारा प्रिंसिपल फोकस। इस प्रिंसिपल फोकस पे अगर पैरेलल रेज ऑफ लाइट आते हैं, मतलब ऐसे पैरेलल रेज अगर आ रहे हैं इंसिडेंट रे ब्लू वाले, तो ये सारे रिफ्लेक्ट होने के बाद कहां पे मीट करेंगे, यहां पे मीट करेंगे, और इसीलिए इसको हम कन्वर्जिंग mirror बुलाते हैं। ये हमारा फोकस है बेसिकली, इसको हम इसलिए क्या बुलाते हैं, कन्वर्जिंग mirror बुलाते हैं। तो यही चीज यहाँ पे अच्छे से लिखा हुआ है, आप देख लीजिएगा पोज करके। नेक्स्ट हम अगर बात करें फोकल लेंथ, पोल से लेकर के ये एफ तक का, प्रिंसिपल फोकस तक का जो दूरी है, पोल से लेकर के ये एफ तक का जो ये दूरी है, इसको हम क्या बुलाते हैं, देखो यहाँ पे, can you see this, ये पोल से लेकर के यहां तक का जो दूरी है, लेंथ है, उस लेंथ को हम बुलाते हैं focal length. The distance F, इसको हम एफ से बुलाते हैं, स्मॉल एफ से, between pole and the principal focus of the mirror is called as focal length. Clear है। The distance is half the radius of the curvature. अब देखो ये वाला एग्जैक्टली बीच में है तो रेडियस ऑफ कर्वेचर का ये क्या होगा, आधा होगा। तो मैं बोलूंगा focal length radius of curvature का आधा होता है। अब मान लो अगर मैं तुम्हें कहता हूं कि x आधा है किसका, y का, अगर मान लो y की वैल्यू अगर चार होगी तो x की वैल्यू दो आनी चाहिए, तो यहाँ पे इसके जगह चार लिखो तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो आ गया ना दो। तो उसी तरीके से लर्नर्स अगर कंफ्यूजन नहीं है तो देखो रेडियस ऑफ कर्वेचर को दो से डिवाइड कर दोगे तो जो भी रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा चार है तो ये दो हो जाएगा यहाँ पे टोटल, राइट। दो से डिवाइड करने से चीजें आधी हो जाती है तो फोकल लेंथ वो होगा। तो देखो जैसे यहां से यहां तक अगर चार है तो ये दो आना चाहिए ना, तो कैसे आएगा, इस लेंथ को दो से डिवाइड करो तो रेडियस ऑफ कर्वेचर को दो से डिवाइड करो, फोकल लेंथ मिल जाएगा। क्लियर हुआ? ये बहुत काम आएगा आगे। अच्छा, अगर हम एक कॉन्वेक्स लेंस की अगर फोकल लेंथ की बात करें तो कॉन्वेक्स लेंस का जो स्पीयर है वो इस तरफ कंप्लीट होता है, सही बात है ना। एक कॉन्वेक्स लेंस का स्पीयर इस तरफ कंप्लीट होता है तो उसका फोकल लेंथ भी इस तरफ आता है।
तो अब देखो, मान लो अगर इस पे पैरेलल रेज ऑफ लाइट आ रहे हैं, इंसिडेंट रेज अगर आ रहे हैं, तो ये तो यहाँ पे डाइवर्ज हो जाते हैं। जब भी लाइट रे डाइवर्ज होता है कभी भी एक दूसरे से मीट नहीं करेगा। ऐसे सिचुएशन में हम लाइट रेज को पीछे की तरफ ड्रॉ करते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या करेंगे, इनको हम इस तरीके से पीछे की तरफ ड्रॉ करेंगे और सारे रेज पीछे एक पॉइंट पे मीट करेंगे, वही उसका प्रिंसिपल फोकस होगा। जब भी लाइट रे एक दूसरे से दूर जाता है तो हम उसको पीछे की तरफ ड्रॉ करते हैं। इन बातों को याद रखना, मेरे शब्दों पे याद ध्यान देना, ठीक है ना। इसी चीज के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। Is it clear? चलो बहुत बढ़िया। अब सवाल है यहाँ पे, centre of the sphere is called as its dash pole, radius of curvature, centre of curvature, focus, क्या बोलते हैं इसको? नीचे कमेंट्स में तुमको आंसर देना है। Centre of the mirror is called as, mirror के सेंटर को क्या बुलाते हैं? तुमको नीचे कमेंट में इसका आंसर देना है। Focal length is dash the radius of curvature, focal length radius of curvature का क्या होता है? आधा होता है, दुगना होता है, तिगुना होता है, या इक्वल होता है, क्या होता है? कमेंट्स में बताना। और यहां तक तुमको कॉमन टर्म्स वाला टॉपिक समझ आ गया होगा। अब ये कॉमन टर्म्स ना बार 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 यूज होंगे जब हम लोग क्या करने वाले हैं, जब बेसिकली हम लोग वो करेंगे, उसको कहते हैं रे डायग्राम बनाना, जब हम आगे बनाने वाले हैं। तो अब अगले टॉपिक पे चलते हैं, यहाँ तक सारी चीजें क्लियर है। तो रे डायग्राम्स जो बहुत इंपॉर्टेंट है और बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होता है रे डायग्राम में। मैं तुमको बस दो तीन चीजें बोलूंगा जिस चीजों का तुम्हें ध्यान रखना है, तुम्हारे सारे रे डायग्राम एक्यूरेट बनेंगे। दो तीन चीजें बस, और बहुत ध्यान से सुनना है और मेरे को देख करके बनाने की कोशिश करनी है। ओके, सबसे पहले तुम लोग क्या करोगे, एक स्केल लोगे। अब ये मैं स्टार्टिंग में यहीं से बोल रहा हूं, पहले सुन लो। एक स्केल लोगे और तुम्हारी नोटबुक का जो साइज है उसके हिसाब से कोई भी इवन नंबर उठा लेना। तुम इवन नंबर, जैसे मान लो मैंने बारह सेंटीमीटर उठाया तो बारह सेंटीमीटर यहाँ पे आ गया मान लो, तो बारह सेंटीमीटर का एक लाइन बना लेना। इस बारह सेंटीमीटर के एग्जैक्टली छह सेंटीमीटर पे, तो मतलब मान लो छह सेंटीमीटर पे तुम क्या करना, ऐसे एक mirror बना लेना। उसके बाद मान लो यहाँ पे कुछ डिस्टेंस छोड़ करके, मान लो आपने चार सेंटीमीटर यहाँ से छोड़ दिया तो यहाँ पे तुम्हारा फोकस हो जाएगा, चार सेंटीमीटर यहाँ पे छोड़ दिया तो यहाँ पे तुम्हारा सेंटर ऑफ कर्वेचर हो जाएगा। और अगर एक कॉन्वेक्स लेंस है तो चीजें इस तरफ चली जाएंगी। क्लियर है? इस बात को तुम बस ध्यान रखना, ठीक है ना। इस बात का तुम बेसिकली बस थोड़ा सा ध्यान रखना। जैसे मान लो एक कॉन्केव है तो ऐसे तुमने बनाया, यहाँ पे तुमने बारह सेंटीमीटर का लाइन था ये, उसमें यहाँ पे तुमने कुछ बना लिया पोल, तो पोल से इधर चार सेंटीमीटर और फिर यहां से फिर चार सेंटीमीटर। ओके, तो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये फोकस। वही जब कॉन्वेक्स होगा तो यहाँ पे ये पोल है, इस पोल से यहाँ पे चार सेंटीमीटर पे फोकस बनाओगे और यहाँ से और चार सेंटीमीटर पे तुम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर बनाओगे। ये तुम्हारा बेसिक स्ट्रक्चर है, ये याद रखना। अब रे डायग्राम से पहले कुछ मैं चीजें बताना चाहता हूँ कि रे डायग्राम होता क्या है। जैसे यहाँ पे तुमको दिख रहा होगा कि एक बिल्ली खड़ी है और एक उसका एक इमेज है। अब मैं जानता हूं कि ये बिल्ली यहां से इतनी दूरी पे खड़ी है, तो मुझे ये बताना है कि ये इमेज अंदर कितना अंदर बना होगा आईने के। आईने में भी तो ये इमेज अंदर की तरफ बना होगा, तो कितना अंदर बना होगा, इसका साइज क्या है नहीं है, ये सब हम बता सकते हैं यूजिंग रे डायग्राम्स। तो देखो, distance of the image from the object can be found by method called as ray diagram. तो रे डायग्राम एक मेथड है जिससे हम इमेज का डिस्टेंस बता सकते हैं ऑब्जेक्ट से।
ठीक है, रे डायग्राम का इस्तेमाल करके। चलो करते हैं, इस्तेमाल करते हैं फिर, ठीक है ना। तो रे डायग्राम एक मेथड है बेसिकली जिससे हम पोजीशन भी बता सकते हैं, जो अभी हमने बोला, ओके, साइज भी हम बता सकते हैं और नेचर ऑफ द इमेज भी हम बता सकते हैं। अब तुम बोलोगे सर साइज तो समझ में आता है, साइज क्या होगा? सेम साइज का हो सकता है जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है, थोड़ा बड़ा हो सकता है, ठीक है ना, बिग हो सकता है या फिर स्मॉल हो सकता है। और इसके लिए हम टर्म्स यूज करेंगे। पोजीशन कैसा हो सकता है कि भाई कहाँ पे है, समझ आ रहा है, पोजीशन मतलब कि कहाँ पे है। और नेचर ऑफ इमेज क्या होगा कि भैया सही में है, नकली है, असली है, तो रियल हो सकता है। रियल कब होगा मुझे बताओ? जब रेज एक्चुअली मीट करेंगी। उसके अलावा क्या होगा? वर्चुअल हो सकता है। वर्चुअल कब होता है? जब रेज एक्चुअली मीट नहीं करती है, एक दूसरे से दूर जाती है रेज, ठीक है ना। उसके बाद हो सकता है कि सीधा है, उल्टा है। पढ़ते हैं अभी एक एक करके पढ़ते हैं तो क्लियरिटी थोड़ी सी आ जाएगी। जैसे ये देखो एक ऑब्जेक्ट है और ये उसका इमेज है। अब तुमको यहाँ पे क्या दिख रहा है? ये सीधा इमेज मिला। ये क्या मिला? ये ऑब्जेक्ट जैसा था वैसा इमेज मिला, तो इसको बोलते हैं सीधा इमेज, इरेक्ट इमेज। हम लोग ये टर्म्स यूज करेंगे आगे, ओके। उसका देखो एक और देखो, ये ऑब्जेक्ट है और इसका ये इमेज मिला। आप क्या देखा तुम्हें? सीधा है लेकिन बड़ा है, राइट। तो हम इसको बोलेंगे मैग्नीफाइड इमेज, ओके, बड़ा है, मैग्नीफाइड या फिर बिग इमेज तुम बोल सकते हो, ठीक है। मैग्नीफाइड टेक्स्ट बुक में लिखा तो मैग्नीफाइड यूज करेंगे। उसके बाद यहाँ देखो ये ऑब्जेक्ट है, उसका उल्टा इमेज मिला तुमको, तो हम क्या बोलेंगे? साइज को छोड़ो, इन्वर्टेड इमेज। क्या है ये? इन्वर्टेड इमेज, उल्टा है। अच्छा एक और चीज देखो, ये तुम्हारा बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट है, इसका छोटा इमेज मिला है, तो तुम बोलोगे स्मॉल इमेज, या फिर इसके लिए टेक्निकल टर्म है डिमिनिश्ड इमेज। क्या है इसके लिए? डिमिनिश्ड इमेज, छोटा इमेज। इतना क्लियर हो गया। अब अगर ये सारी चीजें क्लियर है तो तुम इन चीजों का इस्तेमाल करके बेसिकली आप रे डायग्राम बनाओगे। रे डायग्राम बनाने के तीन रूल्स हैं, तीनों रूल्स को एकदम अच्छे से याद कर लो। बहुत सिंपल रूल है, पहले वाले रूल का सेकंड वाला रूल उल्टा है। तुम बोलोगे कैसे? देखो पहला रूल क्या कहता है कि अगर एक रे ऑफ लाइट ऐसे आ रहा है, अब ये लाइट देखो प्रिंसिपल एक्सिस जो कि ये वो सेंटर ऑफ कर्वेचर फोकस और पोल से लाइन जाने वाला एक ब्लैक लाइन है, उससे पैरेलल है ना, रेड वाला लाइन और ब्लैक वाला लाइन पैरेलल है। तो अगर एक ray of light incident ray अगर पैरेलल है तो वो कहां से पास हो जाएगा? फोकस से पास हो जाएगा, ऐसे पास होगा। ये हमेशा होगा, ये याद रखना, हमेशा हम यूज करेंगे। अच्छा दूसरा वाला देखो क्या रूल है, इसका उल्टा। उल्टा कैसे होगा कि अगर फोकस से जा रहा है तो ऐसे निकल जाएगा, यही होगा ना उल्टा, कि अगर ऐसे जा रहा है तो ऐसे निकल जाएगा। और तीसरा वाला तो इतना सिंपल है, इतना सिंपल है कि अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से जा रहा है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से वापस आ जाएगा, ऊपर से लो चाहे नीचे से लो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। क्लियर है? अब देखो एक एक करके पढ़ते हैं। तो फर्स्ट रूल क्या कहता है कि if the incident ray is parallel to the principal axis, जैसा कि मैंने तुम्हें बताया, तो यहाँ पे देखो जो इंसिडेंट रे तुम्हारा आया वो कैसा पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस से, then the reflected ray passes through the principal focus. तो रिफ्लेक्टेड रे प्रिंसिपल फोकस से पास हो जाएगा। Every time we are going to use this rule. Exam में इनफैक्ट ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि आ, पहला दो, दो रूल बता दो रे डायग्राम के लिए, कॉनकेव का कॉन्वेक्स का, तुम्हें याद रखना है। दूसरा रूल देखो क्या है कि if the incident ray passes through the principal focus, तो ऊपर से निकालो या नीचे से निकालो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। तो अगर मान लो ऐसे पास हो रहा है प्रिंसिपल फोकस से, ऊपर या नीचे कहीं से भी चलेगा of the mirror, then the reflected ray is parallel to the principal axis, तो रिफ्लेक्टेड रे हमारा पैरेलल रहेगा प्रिंसिपल एक्सिस से।
तीसरा वाला रूल बहुत सिंपल है कि अगर रे ऑफ लाइट अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रहा है तो रिफ्लेक्टेड रे भी सेम पाथ को फॉलो करता है पीछे। तो जैसे ये ऐसे आया तो रिफ्लेक्टेड रे भी ऐसे ही जाएगा सेंटर ऑफ कर्वेचर। ऊपर नीचे से कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तुम नीचे से भी कर सकते हो, ऐसे वापस चला जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्लियर है? चलो अब आगे बात करते हैं कि इनका यूज करके हमें छह केसेस बनाने हैं। छह केसेस कौन से कौन से होते हैं मैं बता देता हूं, मैं थोड़ा तुमको आगे पीछे करके पढ़ाऊंगा बट तुम समझ जाना, ठीक है। छह केसेस है। सबसे पहले ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे हो सकता है, बहुत दूर कहीं पे होगा इंफिनिटी पे। फिर तुम्हारा सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे होगा, कहीं भी, कहीं भी हो सकता है, इधर किधर भी हो सकता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे, सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर होगा, इन दोनों पॉइंट के बीच में कहीं भी हो सकता है, फोकल लेंथ के ऊपर होगा और आ, ये प्रिंसिपल फोकस के ऊपर होगा, प्रिंसिपल फोकस और पोल के बीच में कहीं भी हो सकता है। तो ये छह केसेस है, देखो ना, one two three four five six, बस। तो पहले तुमको एक, मैं जानबूझ के स्टार्टिंग में तुमको थोड़ा सा कुछ बता रहा हूँ कि तुमको आइडिया होगा कि अच्छा यही तो हो रहा है। शर्त है कि तुम अब देखो ये जो मैं बता रहा हूँ वो तुम ध्यान से करना। तो मान लो यहां से यहां तक का डिस्टेंस तुमने चार लिया, तो मैंने क्या बोला था, यहां से यहां तक भी तुम चार लोगे और फिर तुम डायग्राम्स बनाओगे अपने। ओके, तो सबसे पहले मान लो कि ऑब्जेक्ट तुम्हारा, हमने सेकंड वाला केस लिया, सेंटर ऑफ कर्वेचर के कहीं पीछे है। ओके, इंफिनिटी पे नहीं है, सेंटर ऑफ कर्वेचर के कहीं तो पीछे। पहला रूल हमेशा यूज करना है, तो ऊपर से एक रे ऑफ लाइट बना दो टकले को छूते हुए। एज पर रूल नंबर वन ये कहां से पास होगा, सोचो जरा, प्रिंसिपल फोकस से पास होगा, राइट। और दूसरा रूल तुमको यूज करना है, कोई भी दूसरा तीसरा में से कोई भी यूज कर लो। तो मेरे लिए तीसरा वाला बहुत ईजी था, तो मैं टकले को छूते हुए सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करूंगा। टकले को छूना इज कंपलसरी. ओके, मैं तीसरा भी यूज कर सकता था ऐसे, कोई दिक्कत नहीं, दूसरा भी यूज कर सकता था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैंने ये यूज किया कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रहा है। अच्छा, पहला वाला रूल के हिसाब से ये लाइट रे कैसे जाएगा, प्रिंसिपल फोकस से जाएगा। और तीसरे वाला रूल क्या था कि अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से आ रहा है तो वापस सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही चला जाएगा। दोनों का इंटरसेक्शन कहां पे हो रहा है और हो रहा है कि नहीं हो रहा है मुझे बताओ। दोनों का इंटरसेक्शन तो हो रहा है रेड वाले लाइंस का, यहां पे हो रहा है, तो इमेज हमें यहां पे मिलेगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में। तुम करके देख लो, तुम कैंडल मत बनाना, तुम ऐसे एक स्ट्रेट लाइन बना लेना, तुमको पता चल जाएगा। तो अब मैं इसके बारे में कुछ कुछ टिप्पणियां करूंगा। पहला कि भैया पोजीशन ऑफ द इमेज कहां मिला मुझे, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में, बिटवीन, कहीं पे भी बीच में मिलेगा। अच्छा, दूसरी बात मैं बोलूंगा कि इमेज कैसा है, इन्वर्टेड है, उल्टा है, है कि नहीं है, रियल है। क्यों? क्योंकि रेड वाले लाइंस एक्चुअली मीट कर रहे हैं एक दूसरे से, रिफ्लेक्टेड रेज मीट कर रहे हैं। शब्दों पे ध्यान देना, क्योंकि अगर रिफ्लेक्टेड रेज अगर मीट करती हैं तो एक रियल इमेज होता है। Got it? चलिए आगे बढ़ते हैं। साइज ऑफ द इमेज कैसा होगा, डिमिनिश्ड। डिमिनिश्ड मतलब छोटा है, दिख रहा है, छोटा दिख रहा है। अच्छा, अगला सेकंड डायग्राम देखो कि मैंने उठा करके मैंने क्या बोला कि इसके ऊपर रख दूंगा मैं। ओके, तो मैंने यहां पे रख दिया। अब पहला रूल क्या था, टकले को छूते हुए पास करो। अब तुम मुझे बताओ तीसरे रूल के हिसाब से लाइट रे ऐसे पास हो पाएगा क्या, क्योंकि वहां तो कैंडल है। अब जैसे यहां देखो, तुम मेरे हाथ पे देखना, मेरे हाथ पे तुमको कुछ रेड कलर का दिख रहा है, यहां देखो पीछे, ये देखो पीछे दिख रहा है, ये लेजर है मेरे हाथ, दिख रहा है मेरे सर के पास, दिख रहा है ऊपर, ये देखो लेजर है ना, एक लेजर है देखो। लेकिन अगर मैं हाथ रख दूंगा तो क्या लेजर लाइट वहां पे जा पा रहा है? नहीं जा पा रहा, राइट। तो जैसे एक ऑब्जेक्ट आ गया बीच में, तो अब ये रे ऑफ लाइट आगे क्रॉस ही नहीं कर पाएगा, समझ आ रहा है? ये रे ऑफ लाइट आगे जा ही नहीं पाएगा, तो हमें ये रूल तो यूज ही नहीं कर पाएंगे हम। तो हम क्या करेंगे, सेकंड वाला रूल यूज करेंगे, फोकस से पास कर देंगे। अब पहले वाले रूल के हिसाब से जो पैरेलल आया वो कहां से जाएगा, फोकस से जाएगा। और दूसरे वाले रूल के हिसाब से जो फोकस से आया वो कैसे जाएगा, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस से जाएगा। दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट देखो कहां पे, वहां पे ऑब्जेक्ट बना दो, एग्जैक्टली सेंटर ऑफ कर्वेचर पे मिल गया, सेम साइज का है। तो टिप्पणियां करते हैं थोड़ी सी, कहां पे मिला image, at centre of curvature. Nature क्या है, इन्वर्टेड है, रियल है। इन्वर्टेड क्योंकि उल्टा, रियल क्यों, क्योंकि रेड वाले लाइंस रिफ्लेक्टेड रेज मीट कर रही हैं। और साइज कैसा है, सेम साइज का ऑब्जेक्ट के। तीसरा डायग्राम देखते हैं, अगर तुम्हारा object between centre of curvature and focus कहीं पे भी हो सकता है, यहां हो सकता है, यहां हो सकता है, यहां, इनफाइनाइट पॉसिबिलिटी है, कहीं भी हो सकता है, ठीक है। पहला रूल क्या था, टकले को छूते हुए एक सीधा लाइन बनाओ। अब तुम दूसरा तीसरा कोई भी यूज कर सकते हो, क्योंकि अगर ये वाला यूज करोगे तो भी चलेगा, अगर ये वाला यूज करोगे तो भी चलेगा, अरे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई भी यूज करो। तो मैं तीसरा वाला यूज करूंगा, वो ज्यादा ईजी है, राइट, तीसरा वाला ज्यादा ईजी है। तो मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास किया, पहले वाले रूल के हिसाब से जो पैरेलल गया था वो कैसे पास होगा, फोकस से, और तीसरे वाले रूल के हिसाब से जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से गया था वो वापस वैसे ही जाएगा। ये पॉइंट पे इंटरसेक्शन हुआ, यहाँ पे इमेज मिल जाएगा। अब जरा देखोगे यहाँ पे ध्यान से टिप्पणियां करते हैं। टिप्पणियों में पहली बात, इमेज कहाँ मिला, beyond centre of curvature, centre of curvature के पीछे कहीं तो मिला। सीधा है कि उल्टा है, तो भैया इन्वर्टेड है, उल्टा है, और रियल है क्योंकि रेड वाले लाइंस एक्चुअली मीट कर रहे हैं। साइज कैसा है, मैग्नीफाइड, हाईली मैग्नीफाइड, बहुत बड़ा है, सही बात है कि नहीं, मैग्नीफाइड है। फोर्थ डायग्राम देखते हैं, फोकस के ऊपर हमने रख दिया। अब ये वाले को थोड़ा ध्यान से देखना, ठीक है ना। पहला रूल क्या था, टकले को छूते हुए एक लाइन बना लो, तुम्हें पता है ये ऐसे पास हो जाएगा, फोकस में से पास होगा, ठीक है ना। दूसरे तीसरे में से कोई भी यूज कर लो, लेकिन दूसरा यूज कर पाओगे क्या, फोकस के ऊपर इमेज है तो फोकस पे से पास हो पाएगा क्या लाइट, नहीं, तो तीसरा यूज करना है, दूसरा तो यूज ही नहीं हो पाएगा, तो तीसरा ही यूज करेंगे वैसे भी। पहला वाला ऐसे पास हो जाएगा और जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से गया था वो ऐसे पास हो जाएगा। तो ये इनफाइनाइट डिस्टेंस तक ये दोनों लाइंस ट्रैवल करेंगे, सही बात है कि नहीं है। तो ये एट इंफिनिटी जाके इमेज बनेगा। इमेज कहां मिलेगा, एट इंफिनिटी। बट इमेज मिल तो रहा है ना, किधर मिल रहा है, ऊपर की तरफ मिल रहा है कि नीचे की तरफ मिल रहा है? तुम बोलोगे सर नीचे की तरफ मिल रहा है, एट इंफिनिटी मिल रहा है और नीचे की तरफ मिल रहा है, क्लियर है। तो मैं बोलूंगा कि भैया position of the image at infinity, कहीं तो इंफिनिटी पे मिलेगा। फिर मैं नेचर के बारे में बात करूंगा, इन्वर्टेड क्योंकि नीचे की तरफ है और मिल रहा है इसलिए real. Is it clear? Real हो गया। और साइज ऑफ इमेज क्या है, वेरी लार्ज, बहुत बड़ा मिलेगा, मैग्नीफाइड मिलेगा, बहुत बड़ा मिलेगा। पांचवा डायग्राम देखते हैं, अगर ऑब्जेक्ट को उठा के पोल और प्रिंसिपल फोकस के बीच में रख दिया, पहला रूल क्या था, टकले को छूते हुए लाइन पास करो, और दूसरे तीसरे में तुम कोई भी यूज कर सकते हो, हम तीसरा यूज करेंगे। पहला वाला सीधे पास होगा फोकस से, अब तुमको याद हो गया होगा, ती, तीसरा वाला सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही पास हो जाएगा। अब ये दो रेज ऑफ लाइट एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, अगर light rays reflected light rays अगर एक दूसरे से दूर जाते हैं तो मैंने क्या बोला था, वर्चुअल इमेज बनता है, क्योंकि ये दोनों कभी एक दूसरे से मिलेंगे नहीं। और हम पीछे की तरफ जब भी दूर जाएंगे लाइट रेज तो हम पीछे की तरफ बैक ट्रैक करते हैं, तो बैक ट्रैक किया तो यहाँ पे मीट कर रहा है, तो यहाँ पे इमेज मिलेगा हमें, आईने के अंदर मिल रहा है, देख रहे हो आईने के अंदर इमेज मिल रहा है। तो ये क्या असली इमेज होगा नकली इमेज होगा? नकली होगा। चलो टिप्पणियां करते हैं। हमें कहां मिला position of the image? Behind the mirror, आईने के पीछे। ओके, दूसरी बात, नेचर ऑफ द इमेज क्या है? इरक्ट, सीधा है और वर्चुअल है। और लास्ट वाला साइज ऑफ इमेज क्या है? मैग्नीफाइड, बड़ा है। Is it clear? Sixth diagram देखो, ऑब्जेक्ट को तुमने इंफिनिटी पे रखा है, अब टकले को छूते हुए रेज ना आओ या ऐसे रेज लाओ, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तुमको बहुत सारे रेज आएंगे वहां से, क्योंकि इंफिनिटी पे ऑब्जेक्ट है, इंफिनिटी से बहुत लाइट आएगा। तो हमने बोला ये दो लाइट रेज आ रहे हैं। ये केस थोड़ा सा यूनिक है, इसमें तुम कैसे पास करोगे मुझे बताओ तो जरा। ऑब्जेक्ट को भी देख, समझना, समस्या को समझना। मान लो तुमने बोला भैया हम ना पहले की तरह से करेंगे, तो एक रेज हमने ऐसे बना दिया, ठीक है। अब मुझे बताओ टकले को छूते हुए तुम सेंटर ऑफ कर्वेचर से कैसे लाइट रे पास कर पाओगे? नहीं कर पाओगे ना, इट इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे और तुम्हारा आईना तुम्हारे सामने है, इट इज नॉट पॉसिबल। तो हम दो पैरेलल रेज बनाएंगे इस केस में, जब ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी होगा। पहले वाले रूल के हिसाब से दोनों में पैरेलल रेज है तो दोनों ऐसे ही पास हो जाएंगे, और ऑब्जेक्ट हमको यहाँ पे कहीं तो मिलेगा, यहाँ पे बहुत छोटा ऑब्जेक्ट मिलेगा, बहुत छोटा ऑब्जेक्ट मिलेगा फोकस के ऊपर ही। याद है जब हमारा फोकस के ऊपर ऑब्जेक्ट था तो इंफिनिटी पे इमेज बना था, और इंफिनिटी पे जब हमारा ऑब्जेक्ट है तो फोकस पे इमेज बन रहा है, उल्टा है। तो हम टिप्पणियां करेंगे, पोजीशन ऑफ द इमेज कहाँ है, फोकस पे बना है। नेचर ऑफ द इमेज क्या है, रियल, इन्वर्टेड एंड रियल है। इन्वर्टेड क्योंकि उल्टा रहेगा और रियल क्योंकि यहाँ पे दोनों रेज एक्चुअली मीट कर रहे हैं। और साइज क्या है, पॉइंट इमेज है, बहुत छोटा इमेज है, इट्स अ पॉइंट इमेज। तो ये तुम्हारे कुल मिला के छह केसेस थे। इन छह केसेस में तुमको ये बात याद रखना है कि पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट क्या है, पोजीशन ऑफ द इमेज क्या है, नेचर ऑफ द इमेज क्या है और साइज ऑफ द इमेज क्या है। अच्छा, सेम रूल कॉन्वेक्स के लिए भी है, कॉन्वेक्स mirror के लिए भी है, लेकिन इसमें केवल दो ही इमेजेस बनते हैं। रूल्स मतलब अलग है, वैसे थोड़े रूल्स भी अलग है। Is it clear? अगर तुम यहाँ पे देखोगे, ठीक है ना, तो ये प्रेजेंटेशन में तो नहीं दिख रहा है। हाँ देखो यहाँ पे रूल्स फॉर कॉन्वेक्स mirror दिख रहा है, रूल्स फॉर कॉन्वेक्स mirror. मैं एक बार रूल्स बता देता हूं, तुम खुद कोशिश करके देखना। ये कॉन्वेक्स mirror है। पहला रूल यह है कि अगर पैरेलल रेज ऑफ लाइट आ रहा है तो वो ऐसे डाइवर्ज हो जाएगा। मतलब मान लो कि तुमको ये पैरेलल रेज ऑफ लाइट आ रहा है ना, तो डाइवर्ज हो जाएगा। तो डाइवर्ज कैसे होगा, तुमको एक लाइन फोकस के ऊपर रख करके ऐसे सीधे लाइन बनाना है, can you see this dotted line, उस तरफ आपको बनाना है। अच्छा, दूसरा रूल इसका कैसा है, इसका दूसरा रूल कैसा है वो देखो कि अगर एक light ray centre of curvature के तरफ जा रहा है, इंसिडेंट रे अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जा रहा है, तो रिफ्लेक्टेड रे भी सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही निकलेगा, वो सेम टू सेम ही है। ओके, अच्छा, तीसरा वाला देखो कि अगर एक रे ऑफ लाइट फोकस की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, ओके, तो वो कैसे पास हो जाएगा, वो parallel to the principal axis जाएगा। तो घुमा फिरा के अगर तुम देखोगे तो रूल मोटा मोटा सेम ही दिख रहा है, बट कॉन्वेक्स में थोड़ा तरीका अलग है। रिफ्लेक्शन का तरीका क्या है, रिफ्लेक्शन का अलग है। और इसके अंदर तुम्हारे बनते हैं ये केसेस, दो केसेस इसमें, दो डायग्राम है। अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है तो लाइट रेज ऐसे आएंगे और ऐसे डाइवर्ज हो जाएंगे सारे, ओके, तो फोकस पे इमेज बनता है। अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है तो फोकस पे इमेज बनेगा तुम्हारा, ओके। और ये वर्चुअल और इरेक्ट होता है, वैसे हमेशा वर्चुअल होगा और इरेक्ट होगा, हमेशा याद रखना कॉन्वेक्स mirror से हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट होगा। मैं ये अच्छे से नहीं पढ़ा रहा हूं तुम्हें, ठीक है ना, मैं चाहता हूं कि तुम खुद से ट्राई करो, मैं दिखा रहा हूं बस, ओके। और दूसरा है कि तुम्हारा ऑब्जेक्ट जो सेकंड डायग्राम है बिटवीन इंफिनिटी एंड पी, तो ये तुम्हारा जो पी है, ओके, उसके और इंफिनिटी के बीच में कहीं भी तुम्हारा पी मतलब पोल। ऐसे रे में क्या है, एक टकले को छूते हुए पास करो, जो टकले को छूते हुए पास करोगे उसकी पॉसिबिलिटी क्या है, ऐसे एक स्केल रख करके तुमको ऐसे ऊपर रिफ्लेक्ट करना उसको। Got it?
I don't know what that means.
अरे सीधी तुम चुप रहो, ओके। और दूसरा वाला कोई भी यूज करो सेकंड थर्ड में, तो मैंने वो वाला यूज कर लिया कि भैया हम लोग क्या कर रहे हैं, इधर जाने की कोशिश कर रहे हैं तो ये सीधे निकल जाएगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। तो अब देखो ना, ये दोनों लाइट रे को अगर तुम बैक ट्रैक करोगे तो तुमको देखने को मिलेगा कि यहां पे कहीं इमेज मिलेगा। Can you see this? यहां पे पोल और फोकस के बीच में कहीं तो इमेज मिलेगा, तो between pole and focus. Is it clear? हमेशा वर्चुअल एंड इरेक्ट होगा, डिमिनिश्ड होगा, छोटा होगा। देखिए मैंने ये जानबूझ करके आपको बहुत अच्छे से नहीं बताया कॉन्वेक्स वाला केस, ओके। इसके पीछे दो कारण है। पहली बात तो कॉन्वेक्स बहुत सारे स्कूल्स में पूछते ही नहीं है, इसके दो ही केस है। दूसरी बात, ओके, दो ही केस है दूसरी बात, और इसके रूल्स ऑलमोस्ट सेम है, बस क्योंकि वो डाइवर्ज होता है, बस इतना अंतर है। तो मैं चाहता हूं कि मैंने एक आइडिया आपको दिया, आप खुद से बनाने की कोशिश करो अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो। Is it clear? वरना बहुत सारे वीडियोस आपको मिलेंगे यूट्यूब पे जिससे आप ये कर सकते हो। मेरे पास भी प्रेजेंटेशन है बट जानबूझ के नहीं बता रहा। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं अब, और अब यूजेस देखते हैं कि भैया हम लोग कहाँ कहाँ यूज करते हैं। तो कॉन्केव mirror को आप लोग डेंटिस्ट के पास देखा होगा आपने, डेंटल हॉस्पिटल में यूज होता है कॉन्केव mirror. इसके अलावा टॉर्च वगैरह में यूज होता है। इसके अलावा तुम्हारे जो गाड़ी है उसके हेडलैम्प्स में यूज होता है। फिर ये फ्लड लाइट जो होता है उसके अंदर यूज होता है, एग्जाम में पूछते हैं यूजेस। फिर तुम्हारा जो ये डिश टीवी, डिश एंटीना वगैरह होता है, various equipment using solar energy, उसमें यूज होता है। अब कॉन्वेक्स mirror आ गया। अब कॉन्वेक्स mirror को तुम लोग क्या यूज करते हो, साइड मिरर्स में यूज करते हो कार वगैरह के, ठीक है। और इसके और भी यूजेस अब तुमको यहाँ पे नीचे कमेंट्स में बताना है सर्च करके, ठीक है, कॉन्वेक्स mirror के। चलिए अभी सवाल है, in dental hospital dash mirror is use, concave convex both none. जल्दी बताओ। मैंने जानबूझ के अगेन कॉन्वेक्स का फिर से अगेन जानबूझ के यहाँ पे यूजेस ज्यादा नहीं बताया कि आपको कंफ्यूजन ना हो, तो आप ये अलग से पढ़ो। Got it? कम से कम तीन से चार यूजेस पढ़ लेना अच्छे से, बहुत सिंपल है। Okay, ninth question, mirrors of the sides of the cars are dash mirror. नीचे कमेंट्स में तुमको इसका जवाब बताना है।
चलो यहाँ तक क्लियर हो गया। अब ये जो रे डायग्राम्स है ना, ये हमारा रे डायग्राम बहुत सारे बच्चों को थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है। ओके, तुमको डिफिकल्ट तब ना लगेगा ना जब आप लोग खुद से ट्राई करोगे, कोशिश करोगे तो आपको डिफिकल्ट नहीं लगेगा। तो ट्राई करो, वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए भैया आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, कार्टेशियन साइन कन्वेंशन। बहुत सिंपल है और ये कुल मिला के थ्योरेटिकली आखिरी टॉपिक है। कार्टेशियन साइन कन्वेंशन बहुत इजी चीज है, बहुत इजी। देखो समझना, कार्टेशियन साइन कन्वेंशन मतलब, कन्वेंशन मतलब होता है रूल्स। ओके, ये रेने डिकार्टिस ने दिया था, ये साइंटिस्ट है बेसिकली जिन्होंने दिया था। एक ग्राफ पेपर कंसिडर करो, तुमको, तुम बोलोगे सर ये तो हमको ऑलरेडी आता है। देखना, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, यहाँ पे एक्स एक्सिस पे इस तरफ जो भी मेजरमेंट हम लोग लेते हैं वो सारे क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। गलत कह रहा हूं मैं? Positive one, positive two, positive three, positive four. इस तरफ जो भी मेजरमेंट हम लोग लेते हैं वो सारे निगेटिव होते हैं। गलत कह रहा हूं? One, minus two, minus three, minus four. तो सेम ये याद रखना, अगर यहाँ पे तुमने एक mirror भी डाल दिया, ये वाला चाहे ये वाला कोई भी डाल दो, तो इस बात को याद रखना कि इस तरफ सारे पॉजिटिव, उस तरफ सारे निगेटिव। ओके, अच्छा, तो इधर सारे निगेटिव, ऊपर में क्या होता है बेटा, सारे पॉजिटिव होते हैं, ऊपर के सारे वाई एक्सिस पे पॉजिटिव होते हैं और नीचे सारे निगेटिव होते हैं। इसी बात को बिल्कुल याद रखना है तुमको, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो ये ओरिजिन है, ओरिजिन को तुम एज अ पोल कंसिडर करना, क्योंकि तुम आईना रखोगे ना यहाँ पे, तो उसको एज अ पोल कंसिडर करना। इस बात को आप बिहाइंड द mirror बोलना, इसको in front of the mirror बोलना, दोनों in front of the mirror, behind the mirror. Okay, चलिए अब कार्टेशियन साइन कन्वेंशन, इस डायग्राम को आप इग्नोर मारो और यहाँ पे ध्यान दो। पहला क्या बोला है, सबसे पहली बात बोला है कि ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट ऑफ द mirror में होता है, जो मैंने आपको बोला था। हमने इतने छह केसेस देखे, ऑब्जेक्ट हमेशा कहा था, लेफ्ट में था। ओके, सारे डिस्टेंस को हम मेजर करते हैं parallel to principal axis from the pole. All the distance will be measured from pole, ये बात याद रखना। तो जैसे मान लो कि यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है, तो जो मेजरमेंट होगा वो यहाँ पे, ये पोल है ना, तो यहाँ से ऐसे स्टार्ट होगा कि पोल से लेकर के ये ऑब्जेक्ट जहाँ तक है वहाँ तक। ओके, मान लो यहाँ पे तुमको इमेज मिला, तो पोल से लेकर के यहाँ तक का तुम डिस्टेंस मेजर करोगे। All the distance will be measured from the pole. अच्छा, राइट वाला पॉजिटिव, लेफ्ट वाला निगेटिव, ये तुमको ऑलरेडी पता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, अगर जैसे मान लो ये वाला तुम्हारा सिचुएशन है, तो इस तरफ जितने भी होंगे वो सारे पॉजिटिव, इस तरफ जितने भी होंगे वो सारे निगेटिव, पीछे सारे निगेटिव, सॉरी पीछे सारे पॉजिटिव और इस तरफ सारे निगेटिव। Is it clear? तो वही बोला जा रहा है, all the distance measure towards the right, right की तरफ सारी चीजें पॉजिटिव होती है, इधर राइट है ना पॉजिटिव, चाहे mirror कोई भी हो, कॉन्वेक्स कॉन्केव कोई भी हो, जो भी लेफ्ट की तरफ मेजर करोगे वो सारे के सारे कैसे होंगे, निगेटिव। क्लियर है, सिंपल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा दूसरी बात, वर्टिकली अपवर्ड्स सारी चीजें पॉजिटिव होती है और वर्टिकली डाउनवर्ड सारी चीजें निगेटिव होती है। मतलब ऊपर की तरफ जो भी मेजर करोगे सब पॉजिटिव, नीचे की तरफ सब निगेटिव।
अब अगर तुम ये फोटो ध्यान से देखोगे, आ, ये फोटो बहुत ध्यान से देखोगे तो तुमको कुछ चीजें देखने को मिलेंगी। आईने के पीछे सारे पॉजिटिव, आईने के इस तरफ सारे निगेटिव, ऊपर में सारे पॉजिटिव, नीचे में सारे negative. Light, direction of the light हमेशा लेफ्ट से होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट में, यही ये फोटो में बताया। अच्छा एक और बात, focal length of a concave mirror is negative. मैंने बोला था ना केव में निगेटिविटी है, तो focal length of a concave mirror is always negative, ठीक है ना। और ये हमें काम आएगा, अभी जब हम न्यूमेरिकल करेंगे, हम फोकल लेंथ की बात करेंगे, मान लो टेन दिया हुआ है, कॉनकेव बोला हुआ है, तो हम माइनस टेन लेंगे। ओके, फोकल लेंथ हमें बोला है टेन दिया हुआ है, और अगर कॉन्वेक्स लिखा है तो हम प्लस टेन लेंगे, पॉजिटिव टेन लेंगे। ये याद रखना है, समझ आया? तो ये याद रखो कि कॉनकेव, केव के अंदर क्या है, निगेटिविटी है, always negative, convex always positive. Got it? Focal length की बात हो रही है। क्यों ऐसा भैया, क्यों भैया ऐसा क्यों? अब मैं तुमको इसका भैया ऐसा क्यों बताता हूं। देखो अब जैसे ये वाला सिचुएशन इमेजिन करो, ओके, ये वाला सिचुएशन इमेजिन करो, इस वाले सिचुएशन में तुम्हारा ये एक कॉनकेव mirror है, ठीक है ना, यहाँ पे उसका मान लो पोल है, इसका फोकस किधर आता है, इधर आता है। तो ये इस तरफ क्या था, सब निगेटिव था, इस तरफ क्या था, सब निगेटिव था, था ना, इस तरफ सारा निगेटिव। तो फोकस किधर आ रहा है, देखो फोकल लेंथ किधर आ रहा है, निगेटिव साइड में आ रहा है। लेकिन वही अगर तुम एक कॉन्वेक्स की कंसिडर करोगे, कॉन्वेक्स कंसिडर करोगे तो उसका फोकस यहाँ पे आएगा, तो फोकल लेंथ यहाँ पे आ जाएगा, तो वो फोकल लेंथ क्या होगा, पॉजिटिव होगा, क्योंकि राइट हैंड साइड में। Is it clear? तो ये भैया उसके पीछे का कारण है। अब देखो कुछ प्रश्न है, एक ही प्रश्न है। Above the principal axis distance are positive, negative, neutral, none. Principal axis के ऊपर की तरफ, you obviously no, comments में आंसर बता देना, the answer is positive. So learners, यहाँ पे हमारा ये पूरा थियरी खत्म होता है। I know तुम में से कई सारे बच्चे बोल रहे होंगे अरे सर हमने तो पढ़ा था न्यूमेरिकल्स और sir magnification formula, sir mirror formula, sir आपने सर पढ़ाया नहीं। पढ़ाऊंगा ना, अब पढ़ाऊंगा सारा न्यूमेरिकल्स। क्लियर है? तो चलिए अब हम न्यूमेरिकल्स करेंगे बहुत अच्छी तरीके से। वैसे अगर तुमने अब तक EasyLearning में एडमिशन लेने का कंसिडर नहीं किया तो कर लो, बहुत सुपर रिजल्ट आता है हमारे बच्चों का। Thank you so much. अब हम न्यूमेरिकल्स करेंगे। देखो अगर अपन न्यूमेरिकल्स की बात करें तो ये जो टाइप ए वाले न्यूमेरिकल्स है ये हमने ऑलरेडी कर लिया है, ठीक है ना। टाइप ए के जितने न्यूमेरिकल्स थे अपन ने ऑलरेडी ये न्यूमेरिकल्स कर लिया है। अब अपन सीधे टाइप बी के न्यूमेरिकल्स में जाएंगे जो इस वाले फॉर्मूला पे बेस्ड है। ओके, अच्छा उसके बाद देखो तुमको अभी मैं दिखा देता हूँ, फिर टाइप सी वाले न्यूमेरिकल्स है जो कि इस वाले फॉर्मूला पे बेस्ड है, और उसके बाद तुमको एक टाइप डी वाले न्यूमेरिकल्स है जो मैं नहीं कराऊंगा, जो दोनों फॉर्मूला को मिक्स करके बेसिकली किया है, ये मिक्स्ड है। तो इसमें मैं एक करा दूंगा आपको, बाकी आप लोगों को मैं सेल्फ ट्राई के लिए बोलूंगा कि होमवर्क करो। Is it clear? तो यहां से अपना सारा का सारा डिस्कशन न्यूमेरिकल पे होने वाला है। तो चलिए, और सभी का सॉल्यूशन मैं आप लोगों को ऑलरेडी मेरे एप्लीकेशन पे मैंने अपलोड कर दिया, तो उसको आप डाउनलोड करके एक्सेस कर सकते हो। तो अपन टाइप बी वाले से शुरू करते हैं। तो बोलोगे सर ये टाइप बी वाले न्यूमेरिकल्स क्या दिख रहा है भैया, फॉर्मूला क्या है? तो देखो ये वी कुछ है, यू कुछ है और एफ कुछ है। ये बात हमेशा याद रखना, यू हमेशा निगेटिव होगा, अभी याद रख लो, इस बात को दिमाग में डाल लो बिना कुछ समझे कि यू हमेशा निगेटिव होगा। एफ अगर कॉनकेव के लिए है, तुमको पता है कॉनकेव के लिए क्या होता है, केव में निगेटिव होती है चीजें, और कॉन्वेक्स के लिए क्या होता है, ये पॉजिटिव। ओके, हम टेक्स्ट बुक के अंदर दिए गए क्वेश्चन है, टेक्स्ट बुक में कॉन्वेक्स से रिलेटेड बहुत कम क्वेश्चन है, तो बेसिकली हम कॉनकेव ही करते रहेंगे पूरा टाइम। और वी जो होता है वो डिपेंड करता है कहाँ पे, राइट में कि लेफ्ट। देखते हैं अच्छे से, ठीक है ना, चलो देखते हैं। सबसे पहले ये चीजें क्या है सर, ये वी क्या है, यू क्या है, एफ तो सर हमें पता है ये फोकल लेंथ होता है, ये तो हमने पढ़ा था कॉमन टर्म्स में, ये फोकल लेंथ होता है। बट भैया ये वी क्या है, यू क्या है, ये थोड़ा सा अच्छे से समझा देना। ओके, तो चलो हम ये वी क्या है, यू क्या है अच्छे से देखते हैं एक बार। ओके, सबसे पहले बात करते हैं कि कुछ इंपॉर्टेंट बात है वी यू वाले। मान लो कि यहां पे एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है लेफ्ट हैंड साइड में, ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट में होता है, तो ये ऑब्जेक्ट पोल से किसी दूरी पे होगा ना, हम सारे डिस्टेंसेस कैसे मेजर करते हैं, पोल से। तो ये ऑब्जेक्ट कहां पे है, पोल से काफी दूरी पे है, उसी दूरी को हम यू बुलाते हैं। यू मतलब होता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, यह हमेशा निगेटिव होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट में होता है। Is it clear? अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट बात, मान लो ये ऑब्जेक्ट है, इसका कहीं ना कहीं तो इमेज मिलेगा, कहीं भी मिले, मान लो यहां मिल गया, उल्टा सुल्टा जैसा भी मिले, तो पोल से लेकर के पी, पोल से लेकर के यहां तक के डिस्टेंस को हम वी बोलते हैं, इमेज डिस्टेंस। ये अगर मेरा इमेज अगर यहां मिला होता तो पोल से लेकर यहां तक मैं लेता, तब ये पॉजिटिव होता, अब ये निगेटिव होगा क्योंकि लेफ्ट में मिला है पोल के। Is it clear? अच्छा, फोकल लेंथ तो तुमको पता ही है, पोल से लेकर प्रिंसिपल फोकस तक की दूरी को हम फोकल लेंथ बोलते हैं। तो अब जो ये फॉर्मूला था उस फॉर्मूला को हम लोग बोलते हैं mirror फॉर्मूला। क्या फॉर्मूला बुलाते हैं इसको हम? Mirror formula. तो mirror फॉर्मूला बेसिकली एक रिलेशन है between image distance v, okay, focal length small f and object distance u. तो यू, वी और एफ के बीच का एक, एक रिलेशनशिप है जो कि ये है one upon f is equal to one upon v plus one upon u. कई जगह तुम ऐसे लिखा हुआ देखोगे one upon f is equal to one upon u plus one upon v, कोई फर्क नहीं पड़ता, बीच में प्लस है ना, देखो टू प्लस थ्री हो या थ्री प्लस टू हो, बात वही आएगा। कई जगह पे तुम ऐसे देखोगे one upon u plus one upon v is equal to one upon f, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, L H S R H S equal ही है ना, तो आगे पीछे करो। फिर कई जगह तुम देखोगे one upon v plus one upon u is equal to one upon f, कोई दिक्कत नहीं, लिखने का अपना तरीका है, कहीं भी कुछ भी लिखो फॉर्मूला वही है। Is it clear? Mirror formula ये है, इसके अंदर ये सारे टर्म्स है, image distance v, object distance हमेशा निगेटिव होगा, फोकल लेंथ डिपेंड करता है क्या है। अब क्वेश्चन करते हैं एक और इंपॉर्टेंट, कुछ और इंपॉर्टेंट बात है। ओके, ये जो हाइट है ये तुमको दिख रहा है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है एच ओ, और ये जो तुम्हारा है हाइट ऑफ इमेज है एच आई। इमेज कितना लंबा है, ऑब्जेक्ट कितना लंबा है, ऊपर की चीजें तरफ सारी चीजें पॉजिटिव, नीचे की तरफ सारी चीजें निगेटिव।
क्लियर है? मैग्निफिकेशन करके भी एक फॉर्मूला है जिसके ऊपर ऑब्वियसली हमें टाइप सी वाले न्यूमेरिकल्स करने हैं, तो हम मैग्निफिकेशन पे अभी चर्चा करें कि नहीं करें, मैं सोच रहा हूँ नहीं अभी नहीं करेंगे, बाद में करेंगे चर्चा, ठीक है। मैग्निफिकेशन पे बाद में चर्चा करेंगे। चलो तो पहला क्वेश्चन करते हैं, टाइप बी वाला ही। At what distance from a concave mirror of focal length 10 centimeter should an object be placed so that the image formed is 20 centimeter behind the mirror? मैं तुम लोगों को एक छोटी सी चीज का सजेशन दूंगा कि जब मैं ये न्यूमेरिकल, अगर तुम सच में सीरियस हो, सीखना चाहते हो, आगे जाके जेई नीट एनडीए बहुत बड़े बड़े एग्जाम की बातें कर रहे हो तुम, तुम देना चाहते हो ऐसे बड़े बड़े एग्जाम, तो मैं तुमको एक सिंपल सा सजेशन दूंगा कि पांच मिनट के लिए वीडियो को पॉज कर दो, एक पेपर लो, क्वेश्चन देखो और ट्राई करो खुद से। बाकी अगर तुम है कि भगवान भरोसे चीजें चलेगी तो कोई बात नहीं, कंटिन्यू करो, सीखो फिर करो। बट जब ट्राई करोगे गलत सही जो भी होगा तो बहुत फायदा होता है इस चीज का, ट्रस्ट मी, मैं बहुत सालों से पढ़ा रहा हूँ, बता रहा हूँ। तो भाई अब क्वेश्चन को आप समझते हैं, तुमने अपने हिसाब से देख लिया होगा तुमको क्या करना है कि at what distance from a concave mirror, concave mirror से कितने डिस्टेंस पे, अच्छा कॉन्केव mirror है सबसे पहले ध्यान देना, अगर तुमने ट्राई किया चाहे नहीं किया जो भी, फोकल लेंथ दिया हुआ है, मुझे बताओ कॉन्केव mirror का फोकल लेंथ केव में निगेटिव होता है, तो फोकल लेंथ यहाँ पे माइनस टेन हम लेंगे सॉल्व करने के time. Should an object be placed, तो ऑब्जेक्ट कहां प्लेस करोगे, ऑब्जेक्ट कहां प्लेस करोगे मतलब यू ढूंढना है शायद। So that image formed is 20 centimetre behind the mirror, तो जो इमेज बन रहा है वो आईने के पीछे 20 सेंटीमीटर पे बन रहा है, मतलब ये क्या होगा, पॉजिटिव 20 होगा। कुछ कुछ छोटी छोटी बातों को विजुअलाइज करने की कोशिश करो। अब अब पोज करके ट्राई करो एक बार, चलो देखो दिखाता हूं। ये है तुम्हारा situation, concave mirror, focal length तुम्हें दिया हुआ है 10, हमने निगेटिव क्यों लिया, focal length is negative of a concave mirror, cave में निगेटिव होता है, याद रखना, ठीक है ना। अच्छा उसके बाद क्या दिया कि ऑब्जेक्ट जो तुम्हारा जो इमेज बना रहा है वो 20 सेंटीमीटर बिहाइंड द mirror, आईने के पीछे है, तो वी हमने पॉजिटिव लिया। क्यों लिया पॉजिटिव? क्योंकि बिहाइंड द mirror है, पोल के पीछे है, राइट हैंड साइड में, एक्स एक्सिस पे। क्लियर है? हमें क्या बताना है कि भाई साहब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है, यू क्या है, ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है आगे लेफ्ट में कहाँ रखा ऑब्जेक्ट, तो हमेशा निगेटिव आएगा। चलो तो सॉल्व करते हैं। गिवन क्या क्या हमारे पास, focal length 10, image distance 20, object distance हमें फाइंड करना है, ये हमारा फॉर्मूला है, ठीक है। चलो तो ये पूरा सॉल्यूशन है, तुम्हें चाहिए तो तुम देख सकते हो, ओके, ये तुम्हारा पूरा सॉल्यूशन है। अब मैं करके दिखाता हूँ तुमको कैसे, ठीक है, मैं करके दिखाता हूँ एकदम अच्छे से देखो। तो भाई साहब हमारा फॉर्मूला क्या था, मैं थोड़ा स्क्रीन पे से हट जाऊंगा क्योंकि देखो ना यार ऐसे मुंडी करके ऐसे लिखते रहो ना तो थोड़ा अजीब देखता हूँ, हर बीच में अजीब लगेगा तो मैं हट जाऊंगा। तो हमारा फॉर्मूला था वन अपॉन, जो भी हमें ढूंढना है उसको आगे लिख लेना, one upon U plus one upon V is equal to one upon F, ये हमारा फॉर्मूला था। अरेंजमेंट है, यू हमें ढूंढना है तो वन अपॉन यू को इधर रहने दो, बाकी सारी चीजों को उधर भेज दो। तो इक्वल टू के बाद क्या था, वन अपॉन एफ, ये पॉजिटिव है उधर जाएगा तो one upon minus one upon V हो जाएगा।
चलो फोकल लेंथ हमारा कितना था, माइनस टेन था क्योंकि कॉन्केव है, माइनस ये वी कितना था हमारा, पॉजिटिव ट्वेंटी था। अब सिंपल सॉल्व करना है, अब डिनोमिनेटर कॉमन करना है, ठीक है ना। डिनोमिनेटर कॉमन करने के लिए हम क्या करेंगे बेटा, डिनोमिनेटर कॉमन करें, यहाँ ट्वेंटी है तो इसको हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इधर भी टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Got it. तो इससे हमको क्या मिलेगा, इससे हमको मिलेगा ऊपर टू मिल जाएगा, ये माइनस है ऑब्वियसली, नीचे का साइन मैंने ऊपर लिख दिया, और नीचे ट्वेंटी मिल गया, माइनस वन अपॉन ट्वेंटी मिल गया। अब इसको सॉल्व करो तो minus two minus one divide by twenty, ये क्या आ जाएगा माइनस थ्री डिवाइड बाई ट्वेंटी। क्या निकाल रहे हैं हम, वन अपॉन यू निकाल रहे हैं। तो वन अपॉन यू हमने क्या यहाँ पे फिर से लिख दे रहा हूँ, ये माइनस थ्री अपॉन ट्वेंटी यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। अब इसको उल्टा कर दो, उल्टा करना मतलब क्या हो गया कि सर you upon one कर दिया is equal to twenty upon three हो गया, ऑब्वियसली निगेटिव में होगा। ओके, तो यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ पे देखो क्या आया था सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन। ओके, तो ये आ गया सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन सेंटीमीटर में आया और ये निगेटिव, तो ये तुम्हारा आंसर है। देखो यू हमेशा निगेटिव होता है, सिंपल है ना। कई सारे बच्चे, देखो मैं अपने अनुभव से बता रहा हूँ, तुम यही होता है लाइव क्लास में जब बच्चे सीखते हैं ना तो इन्हीं चीजों पे हम बहुत डिस्कशन करते हैं और एक अनुभवी टीचर यही बता पाता है। कई सारे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं हमने ये क्यों किया। प्लीज लाइव क्लास ज्वाइन करो, बैच ज्वाइन करने की सख्त जरूरत है तुमको अगर तुम ऐसे जगह पे अटक रहे हो तो। जैसे फॉर्मूला में कंफ्यूजन हो गया, कैलकुलेशन में कंफ्यूजन हो गया, बड़ी बड़ी चीजें समझ आ जाती है, छोटी छोटी चीजें नहीं समझ आती है। वहां पे ही तो एक लाइव क्लास, एक ट्यूशन में जब हम जाते हैं तो टीचर हमें वो बताता है और फिर वो ईजी हो जाता है, बहुत फर्क पड़ता है इससे। चलो तो आगे बढ़ते हैं। ये हमने क्यों किया, क्योंकि हम एलसीएम ले रहे हैं। देखो दस डिनोमिनेटर देखो दस है और बीस है, दोनों का टेबल लिखो, टेन टू जा, ये देखो सेम आ गया ना, इसको एलसीएम बोलते हैं। जैसे मान लो तुमको मैं कहता हूँ फोर और थ्री का एलसीएम निकालना है, तो थ्री थ्री जा थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, दोनों में लोएस्ट कॉमन मल्टीपल जो आया, समझ आया? दोनों में ट्वेल्व कब आया साथ में, इसमें तीन बार में आया, इसमें चार बार में आया, तो इसको हम तीन चार से मल्टीप्लाई करते हैं। अगर डिनोमिनेटर में एक जगह चार होता और एक जगह डिनोमिनेटर थ्री होता, तो इसको हम लोग तीन से मल्टीप्लाई करते हैं, इसको हम लोग चार से मल्टीप्लाई करते हैं, दोनों का बारह आ जाता है डिनोमिनेटर। तो डिनोमिनेटर कॉमन करने वाली बात थी, क्लियर हो गया? तो ये तुम्हारा ये बेसिकली इस टाइप का फॉर्मूला हो सकता है। अब सेम तुमको कॉन्वेक्स पे भी मिल सकता है केस, गॉट it. Type A वाला बहुत सिंपल है। अब टाइप सी वाला जो है तुम्हारा वो इस फॉर्मूला पे बेस्ड है, जिसको हम बोलते हैं मैग्निफिकेशन फॉर्मूला, जो मैंने यहाँ पे बताया नहीं था तुम्हें, मैं रुक गया था। अब देखो मैग्निफिकेशन फॉर्मूला का मतलब क्या होता है, कई सारे बच्चे मेरे को लाइव क्लास में पूछते हैं। मैग्निफिकेशन का मतलब है कि भैया कोई भी चीज कितना बड़ा है या कोई भी चीज कितना छोटा है ऑब्जेक्ट के मुकाबले, समझ आया? वो देख के ही पता चलेगा। जैसे मान लो मैंने तुम्हें बोला हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है पांच सेंटीमीटर और मैं तुम्हें कह रहा हूँ हाइट ऑफ इमेज है तीन सेंटीमीटर, तो तुम मुझे बड़ा बता बड़ा है इमेज की छोटा है? ऑब्वियसली छोटा है। और वही अगर हाइट ऑफ इमेज होता मेरा सेवन सेंटीमीटर, तो बड़ा है कि छोटा है? सिंपली है कि बड़ा है। और मान लो कि ये निगेटिव सेवन होता तो नीचे की तरफ है लेकिन बड़ा है, इन्वर्टेड है, ऊपर की तरफ पॉजिटिव मतलब सीधा है। तो मैग्निफिकेशन के कुल मिला के दो फॉर्मूला, और डिपेंड करता हमें क्या दिया हुआ है। जैसे मैग्निफिकेशन का सबसे पहला फॉर्मूला है कि हाइट ऑफ इमेज को आप डिवाइड कर दो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से।
Simple, height of image divide by height of object. अगर तुम्हें height of image height of object दिया हुआ है तो तुम ये फॉर्मूला यूज कर लो। मैग्निफिकेशन का ये तुम्हारा पहला फॉर्मूला। दूसरा फॉर्मूला है मैग्निफिकेशन का, I hope तुम्हें चीजें दिख रही होंगी कि भैया तुम क्या करो, इमेज डिस्टेंस को ऑब्जेक्ट डिस्टेंस से डिवाइड कर दो, बट यहाँ पे निगेटिव में होगा इमेज डिस्टेंस। क्लियर है? ऊपर भी इमेज है, नीचे ऑब्जेक्ट है, हर केस में देखो यहाँ पे image distance divide by object distance, V U पता है ना, ये तुम्हारा दूसरा फॉर्मूला है। अब मुझे बताओ यहाँ पे एलएचएस क्या है? अगर इसको इक्वेशन नंबर वन और इसको इक्वेशन नंबर टू बोले तो मुझे क्या दिख रहा है कि LHS M is equal to M है, such that LHS is equal to LHS. सही बात है। देयरफॉर मैं क्या कह सकता हूं कि RHS is equal to RHS. कभी कभी ये भी सिचुएशन हमें काम आता है। Got it? तो RHS is equal to RHS मतलब HI height of image upon height of object, HO high हो <laughs> okay is equal to minus V upon U. तो ये सिचुएशन भी हमें कई बार यूज होगा। Got it? तो जैसे ये देखो यहाँ पे जब मैंने लिखा है तो यही सिचुएशन लिखा है कि मैग्निफिकेशन के बेसिकली दो फॉर्मूला, ये वाला और ये वाला। ओके, चलो अब यूज करते हैं भैया फॉर्मूला। कह रहा है कि एक ऑब्जेक्ट है जो दो सेंटीमीटर हाई है, मतलब इससे क्या समझ में आना चाहिए, is placed at a distance of 16 centimetre, object को प्लेस किया from a concave mirror again which produces real image, real image produce कर रहा है, high three centimetre high, find the image distance, image distance तुम्हें ढूंढना है, मतलब वी ढूंढना है। अब वीडियो को पॉज करो पांच से दस मिनट के लिए और ट्राई करो अगर सीखना चाहते हो तो। चलो I hope तुमने कर लिया होगा, अब मैं आगे बताता हूं। यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ के कुछ कुछ चीजें क्लियर होनी चाहिए। क्या कि भैया दो सेंटीमीटर हाई ऑब्जेक्ट है, मतलब हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दिया हुआ है दो सेंटीमीटर हाई, मतलब ऊपर की तरफ, तो ये पॉजिटिव ही होगा। कह रहा है is placed at a distance of 16 centimetre from a concave mirror. तो एक कॉन्केव mirror है मान लो, उसमें 16 सेंटीमीटर पे कहीं तो एक ऑब्जेक्ट को रखा गया है। ओके, एक ऑब्जेक्ट को रखा गया है which produces a real image. अगर रियल इमेज है मतलब इस तरफ बनेगा, ये तो क्लियर है, रियल इमेज है मतलब इस तरफ बनेगा। And it is also three centimetre high. Real image कैसा होता है, हमेशा इन्वर्टेड होता है कि नहीं होता, देखते हैं वो वो इसमें अभी नहीं घुसते, कंफ्यूजन हो जाएगा। तो तीन सेंटीमीटर का रियल इमेज बना रहा है, हाइट ऑफ इमेज कितना दिया, तीन सेंटीमीटर बता रहे हैं हमको, पॉजिटिव निगेटिव देखते हैं। Find the image distance, image distance अपने को ढूंढना है। तो देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, सिचुएशन ये है तुम्हारा, फिर से इमेजिन करते हैं एक बार कि दो सेंटीमीटर लंबा एक ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ रखा हुआ है, सो पॉजिटिव हमने इसलिए लिया क्योंकि ऊपर की तरफ है, सोलह सेंटीमीटर दूर रखा हुआ है, object distance is always negative, ये बात तुमको हमेशा याद रखना है, object distance u is always negative. Okay, ये हमें तीन सेंटीमीटर का एक रियल इमेज दे रहा है, ध्यान से देखो, इमेज हाइट भी दिया हुआ है तुम्हें, हाइट ऑफ इमेज निगेटिव क्यों लेंगे हम, यहाँ पे ये निगेटिव थ्री होगा, क्यों, लंबा इमेज दे रहा है तीन सेंटीमीटर का, बट ये नीचे की तरफ होगा। रियल इमेज हमने इतने सारे डायग्राम पढ़े, उसमें हमेशा कैसा था, इन्वर्टेड था। Real image is always inverted. हमने छह डायग्राम्स पढ़े थे, उसमें से पांच में से रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड था। Got it? और ये केस भी इमेजिन करो ना, ऐसे करके तुमने बनाया था, फिर तुमने एक ऐसे करके बनाया था, तो यहाँ पे मीट हो रहा था, और ये कहा था नीचे की तरफ था, इन्वर्टेड है। याद करो, थोड़ा सा बुद्धि भी लगाना है। हमको क्या ढूंढना है कि भाई साहब इमेज डिस्टेंस क्या क्या है, कितनी दूरी पे ये इमेज है, वी ढूंढना है। देखो कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे। ओके, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दिया हुआ है, डिस्टेंस दिया हुआ है, हाइट ऑफ इमेज और वी दिया हुआ है। करो, ये अब ये डेटा गिवन है, वी ढूंढना है, ये वाला फॉर्मूला यूज होगा। देखो कैसे, अब यहाँ पे मैं सॉल्व करता हूँ, ठीक है ना। एक सेकंड, इसको मैं पूरा ब्लैक ही कर देता हूँ सॉल्यूशन वाले पेज को। अच्छा, एक ब्लैक पेज मैंने ऐड करके रखा है, चलो कोई नहीं, एक ब्लैक पेज मैंने पहले ही ऐड करके रखा था। ये देखो, ये सॉल्यूशन है, मैं तुम्हें भी समझा देता हूँ कैसे। ओके, ये देखो, मैं पढ़ाने के टाइम, LIVE BATCH में पढ़ाने के टाइम मैंने ऐड कर दिया था, रिकॉर्डिंग हो रहा होगा। ओके, तो अपन देखते हैं हमारे पास फॉर्मूला क्या था मैग्निफिकेशन का, H I upon H O is equal to minus V upon U. तुमको क्या चाहिए, वी ढूंढना है। हाइट ऑफ इमेज कितना दिया है मुझे बताओ। I think height of image हमें दिया हुआ था माइनस थ्री ना, हमने हाइट ऑफ इमेज यहाँ पे डेटा देख लेते हैं, माइनस थ्री है ये, हाँ ये टू है और ये सोलह है, ठीक है, माइनस सोलह है एक्चुअली। तो हाइट ऑफ इमेज हमें कितना दिया है, माइनस थ्री, क्योंकि निगेटिव की तरफ है। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमें पांच दिया हुआ था, पांच ही था ना यार, मैं बार बार वही डेटा बोल रहा हूँ। देखो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दो दिया, अभी पूरा क्वेश्चन गलत हो जाता, दो दिया हुआ है, ठीक है, पूरा क्वेश्चन ऐसा हो जाता है कई बार, इसीलिए तो मैं देख रहा हूँ। चलो, तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमको कितना दिया, दो दिया हुआ है। डेटा सही डालना बहुत जरूरी है। माइनस we तो हमको ढूंढना ही है, यही तो हमको नहीं आता। और यू हमें, यू हमें पता है कितना होगा, यू हमें पता है सोलह होगा, ये भी माइनस होगा। तो ये वाला माइनस ये वाला माइनस तुम कैंसिल कर सकते हो, तो बचेगा minus three upon two is equal to V upon सोलह। क्रॉस मल्टीप्लाई कर डालो, आंसर मिल जाएगा। तो ये सोलह इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो minus three multiply by सोलह इक्वल टू वी को मल्टीप्लाई कर दो टू से, तो ये क्या हो जाएगा सिक्सटीन थ्री जा कितना होता है बताओ। देखो ये सिक्सटीन ये थ्री, अगर नहीं आता तो ऐसे करो, सिक्स थ्री जा एटीन, कैरी वन, थ्री वन जा थ्री और ये फोर, तो फोर्टी एट वैसे आना चाहिए, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा फोर्टी एट, लेकिन माइनस का सिंबल है, is equal to two V. Okay, चीजों को इधर उधर कर लो, तो इसको two V is equal to minus forty eight लिख लो। ऐसे क्यों किया मैं बताऊंगा कि ज्यादा आसानी हो जाए कैलकुलेशन के लिए। अब उसके बाद तुमको वी ढूंढना है, तो वी कैसे निकालोगे, फोर्टी एट ये माइनस में डिवाइड बाई टू, तो वी का आंसर कितना आएगा, देखो टू टू जा फोर एंड टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर, बट आंसर क्या है माइनस में।
सेंटीमीटर डाल दो। तो v कहाँ मिला, माइनस ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। क्या हमारा इधर भी आंसर वही था क्या, माइनस ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। तो ये जो हमने ढूंढा है, ये वाला केस जो हमारा था, यहाँ पे जो इमेज हमें मिलेगा वो कितनी दूरी पे मिलेगा बेटा, ये यहाँ से हमको जो मिल रहा है ये माइनस ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर पे मिल रहा है। Is it clear? तो ये ऐसे हमको ये बेसिकली क्वेश्चन में ढूंढना था। क्लियर हो गया? चलो तो एक और क्वेश्चन है इसी टाइप का, ये भी क्वेश्चन देखते हैं। चलो ये भी तुम लोग खुद से पहले ट्राई करो, पांच मिनट के लिए वीडियो पॉज करो और खुद से ट्राई करके देखो। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, देखो ट्राई करो। An object of seven centimetre, size उसका सेवन सेंटीमीटर है, is placed at twenty five centimetre. Object की बात हो रही है, देखो ये ट्वेंटी फाइव निगेटिव होगा, ये सेवन सेंटीमीटर पे है, साइज सेवन सेंटीमीटर, ऑब्जेक्ट का साइज दिया seven centimetre, in front of a concave mirror. Again ये जो mirror है कॉन्केव है, तुम इसी को अगर कॉन्वेक्स वाला एग्जांपल चाहिए तो इसको कॉन्वेक्स करके सॉल्व कर लो। If the image produced is at a distance of this much, मतलब वी की वैल्यू दी हुई है, okay, in front of the mirror, in front मतलब ये निगेटिव होगा, आईने के आगे पोल से इस तरफ, बिहाइंड मतलब पॉजिटिव, ठीक है। तो हाइट बताओ इमेज का क्या होगा, इमेज का हाइट बताना। देखो यहाँ पे देखो कह रहे हैं कि सेवन सेंटीमीटर का एक ऑब्जेक्ट है, ऊपर की तरफ ऑब्जेक्ट ऐसा सीधे रखोगे तुम, ओके, पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी पे रखिए, it is always negative, okay, pole से लेंगे। उसके बाद हमें बोला जा रहा है कि ये इमेज बन रहा है इसका minus thirty seven point five centimetre, मतलब इन फ्रंट मतलब माइनस हो जाएगा ये, ठीक है ना, इन फ्रंट है इसलिए माइनस हो जाएगा। Is it clear? हमको इसका हाइट बताना है, गॉट it, हमको इसका हाइट बताना है। अभी के लिए हमने मान लिया कि ये उल्टा है, ठीक है ना, अभी के लिए हमने मान लिया कि ये उल्टा है। Is it clear? अब भाई साहब यही अगर हमको पॉजिटिव आंसर आएगा तो ऊपर की तरफ कर देंगे, अभी तो हम इमेजिन कर रहे हैं, हम बस एक रफ डायग्राम बना रहे हैं, ठीक है। तो चलो सॉल्व करते हैं। गिवन क्या क्या है, height of object seven, object distance minus twenty five, height of image distance minus thirty seven. हमको ढूंढना है हाइट ऑफ इमेज ढूंढना है, सिंपल है, सिंपल है ना, हमें हाइट ऑफ इमेज ढूंढना है। डेटा देखो यहाँ पे पुट किया हुआ है, अब देखो यहाँ पे डायरेक्टली एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। Height of image upon height of object minus v upon minus f. Height of image हमें ढूंढना है, हमारे पास नहीं है। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट सेवन था पॉजिटिव, ये माइनस ऐसे ही रहेगा और बाकी माइनस थर्टी सेवन पॉइंट फाइव ये वी का वैल्यू डाल दिया और यू यहाँ पे डाला। Is it clear? ये माइनस ये माइनस कैंसिल, ये इधर से एज it is बचा हुआ है, ये वाला यहाँ पे माइनस थर्टी सेवन पॉइंट फाइव बचा हुआ है और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बचा हुआ है। अब तुम यहाँ पे डायरेक्टली इसको कट करके डिवाइड कर सकते हो अगर तुमको डेसिमल में करने आता है तो, नहीं आता तो दोनों को टू से मल्टीप्लाई करो, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर दोनों, तो ये सेवेंटी फाइव बन जाएगा, ये फिफ्टी बन जाएगा। ट्वेंटी फाइव टू जा यहाँ पे लिखा एंड ट्वेंटी फाइव थ्री जा, तो माइनस थ्री अपॉइंट टू आ गया। सिंपल कैलकुलेशन है, देखो स्टेप बाय स्टेप। इस सेवन को उधर भेज दो, Got it? तो ये सेवन इधर डिवाइड में उधर मल्टीप्लाई में जाएगा तो थ्री सेवन जा हो जाएगा, जो कि आता है ट्वेंटी वन, नीचे टू है, two divide by twenty one ten point five, minus मतलब नीचे। The height of the image is minus ten point five and it is inverted image, minus है मतलब नीचे की तरफ है, it is an inverted image. Simple है ना, बहुत सिंपल है लर्नर्स। इसी तरीके से टाइप डी वाले जो न्यूमेरिकल्स हैं उसमें जो हमने दोनों बातें पढ़ी है उनको हमें साथ में यूज करना है। Got it? हमें दोनों बातों को साथ में यूज करना है। और मैंने यहां पे तुम्हारे लिए पूरा का पूरा सॉल्यूशन दे दिया है, पूरा का पूरा सॉल्यूशन स्टेप बाय स्टेप दे दिया है। अगर यहां से तुम्हें समझ आ जाता है तो देखो तुमको समझ में आ ही गया होगा कि सर ये वाला फॉर्मूला यूज किया है और वी ढूंढा है। उसके बाद क्या है सर ये वाला फॉर्मूला यूज किया है, दूसरा वाला जो हमने पढ़ा था और एच ओ ढूंढ लिया है। हैंड रिटर्न भी दिया है तुमको सॉल्यूशन, अगर हैंड रिटर्न चाहिए तो। ओके, दोनों दिया हुआ है, ठीक है ना, पूरा डायग्राम वायग्राम के साथ दिया हुआ है, सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन, तीन चार क्वेश्चन है, सभी का सॉल्यूशन तुमको दिया है। So learners I really hope कि यहां तक तुमको सब कुछ समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे हमारा पूरा reflection Of Light वाला जो है चैप्टर है वन शॉट में कंप्लीट होता है, एकदम वन शॉट में। मैं छोटी छोटी सी चीजें तुमको अभी बताना चाहता हूं जो तुम ध्यान से देखो कि हमारे एप्लीकेशन पे ये जो पूरा नोट्स है ये आपको मिल जाएगा। कैसे मिलेगा वो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था और एक बार फिर से बता देता हूं। तो आप सिंपली क्या करोगे, एप्लीकेशन डाउनलोड करोगे Easylearning से और यहाँ पे फ्री मटेरियल्स में आप जाओगे। फ्री मटेरियल्स में जाने के बाद आपको क्लास नाइन्थ वाला एक फोल्डर मिलेगा और उसके अंदर आपको सारे के सारे नोट्स मिल जाएंगे। इस फ्री टेस्ट वाले में आपको क्विज मिलेगा क्लास नाइन्थ के लिए, उसको भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। और अगर आप अलग से टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हो जिसमें सब्जेक्टिव टेस्ट भी होगा तो ये टेस्ट सीरीज से आप ऑल टेस्ट में जाकर के ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे टेस्ट सीरीज है, यहाँ पे, यहाँ पे, ओके। चलिए I hope कि यहाँ तक सारी चीजें क्लियर है। और एक और बात, हमारा जो व्हाट्सएप चैनल है इसको जरूर ज्वाइन करना। और अगर आप कोई भी बैच ज्वाइन करना चाहते हो हमारे एप्लीकेशन पे तो वो करने का भी सिंपल सा तरीका है। आप अपना category obviously class ninth Maharashtra state board choose करना, और अगर लाइव कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो यहाँ पे, रिकॉर्डेड ज्वाइन करना चाहते हो तो यहाँ, तो आपको अकॉर्डिंगली जाके ज्वाइन करना है। अगर आप में से किसी भी बच्चे को लर्निंग से रिलेटेड कोई इशू आता है कि हाँ सर मैं पढ़ाई करता हूँ बट मैं लर्न नहीं कर पाता हूँ, तो मैं कोर्स रिकमेंड कर दे रहा हूँ आपको। ये हमारा एक कोर्स है बी अ सुपर लर्नर, आपको रिकॉर्डेड कोर्स वाले सेक्शन में मिल जाएगा। तो ये कोर्स आपको डेफिनेटली जाकर के लेना चाहिए। इसमें बहुत सारे मेमोरी मेथड्स और टेक्निक्स बताई हैं जिससे आपकी लर्निंग सुपर्ब हो जाएगी। यहाँ पे एक छोटा सा कूपन कोड भी आप लगा सकते हो, easy ten, E A S Y one zero, आपको और दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, पंद्रह सौ नहीं आपको कम में मिल जाएगा। सो डेफिनेटली आप ये सुपर लर्नर वाला कोर्स भी ले सकते हो, आप सुपर लर्नर सीरियसली बन जाओगे। So thank you so much once again, have a good day. Application पे नोट्स वगैरह सब डाला हुआ है, फ्री क्विज वगैरह सब डाला हुआ है, तो उसको जाके यूटिलाइज करो। एंड इस वीडियो को हर एक बच्चे तक शेयर कर दो कि वो लोग भी सीख सके। एंड अगला चैप्टर आपको कौन सा चाहिए नीचे कमेंट्स में बताना। बाकी पूरे प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Happy learning, love you all.